जो आज तुम्हारे सपनों में है वो कल हकीकत में भी होगा। जो आज तुम्हारे सपनों में है वो कल हकीकत में भी होगा। और यदि करोगे खूब मेहनत, यदि करोगे खूब मेहनत, तो जो आज तुम्हारे पास नहीं वो कल तुम्हारी मुट्ठी में होगा। तो जी हाँ दोस्तों, आपका बड़ा भाई Nikhil Dhabhai फिर से हाजिर है लेकर के lecture number 10 motion in a plane. और आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस RAFTAAR JEE के सेशन में। और दोस्तों आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो है velocity of approach and separation in 2D। ठीक है, तो यहां हम कुछ और चीजें भी पढ़ेंगे। कई जनों को लग रहा होगा कि सर ये तो ऑलरेडी आपने पढ़ा दिया है, तो भैया हमने 1D की बात करी है, 2D की नहीं। तो काफी इंटरेस्टिंग आज का सेशन होने वाला है, कुछ अच्छे अच्छे सवाल भी आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो पूरा सेशन मतलब अगर आती है ये चीज तो एक बार गो थ्रू कर लेना कि कुछ नया ना मिल जाए तो वो नया पढ़ लेना एक बार। ठीक है, चलिए तो बढ़ते हैं आगे और बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहले वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन और अप्रोच। अप्रोच का मतलब होता है जब वो पास आ रहे होंगे, ऑब्वियसली रिलेटिवली, हमने ये बात पहले भी कर रखी है। सेपरेट मतलब जब उनकी सेपरेशन बढ़ रही होगी। तो अगर दो चीजों के बीच की सेपरेशन कम हो रही हो तो हम कहेंगे कि ये अप्रोच कर रहे हैं, और अगर दो चीजों के बीच की सेपरेशन बढ़ रही हो तो हम कहेंगे ये सेपरेट हो रहे हैं। ओके, तो अब हमें यहां टू डायमेंशनल मोशन की बात करनी है। तो इस चीज को पढ़ने से पहले मैं एक बात करता हूं आपसे। मान लीजिए ये एक लाइन है, इसके अलोंग एक पार्टिकल ए जो है वो मूव कर रहा है कुछ वेलोसिटी v से। मैंने कहा यार यहां हमारा एक बंदा बैठा है बी, बी ए को देख रहा है। तो बी जब ए को देख रहा है तो बी क्या कहेगा? बी कहेगा यार कि देखो ए जो है ना अभी मुझसे इस, इतने दूरी पर है, बात उसकी बिल्कुल सही है, ए जो है उससे अभी कुछ दूरी पर है। और वो कहेगा लेकिन जैसे जैसे ये ए जो है वो इस तरफ आते जा रहा है तो ये दूरी जो है वो कम होते जा रही है, है कि नहीं? ये दूरी जो है वो कम होते जा रही है। और एक पर्टिकुलर पॉइंट के बाद देखो पहले ये लेंथ ये कम हो गई, ये और कम हो गई, अब इसके बाद तो क्या हो रहा है, वापस से जो हम दोनों के बीच की दूरी है, ए और बी के बीच की दूरी है, वो बढ़ते जा रही है, है कि नहीं? तो अगर मैं तुमसे पूछूं यहां पर कि ए कब कब अप्रोच कर रहा है, अप्रोच करने का सीधा सा मतलब है जब तक सेपरेशन कम हो रही है तब तक ए अप्रोच कर रहा है। तो साफ दिख रहा है कि इस पॉइंट ओ से पहले तक दोनों के बीच की दूरी जो है वो कम हो रही है, तो ये हो रहा है अप्रोच। और इस पॉइंट ओ को क्रॉस कर लेने के बाद ए और बी के बीच की दूरी जो है वो बढ़ रही है, तो यहां ये हो रहा है सेपरेट, है ना। अब यहां हमें उसी वेलोसिटी, उसी सेपरेशन और अप्रोच वाली वेलोसिटी को निकालना है। ठीक, एक चीज और यहां ध्यान रखो कि जब इसकी वेलोसिटी इसको हम कहेंगे लाइन ऑफ ज्वाइनिंग। जैसे ये ए और बी को ज्वाइन करने वाला लाइन, ए और बी को ज्वाइन करने वाली लाइन, ए और बी को ज्वाइन करने वाली लाइन। तो जब ए और बी को ज्वाइन करने वाली लाइन में और बी के हिसाब से ए की जो वेलोसिटी आ रही है उसमें एंगल कितना आ जाए, अगर 90 डिग्री आ जाएगा तो उस केस में ये डिस्टेंस क्या होगी, मिनिमम होगी। ठीक है, तो अब अगर मैं चाहता हूं ये निकालना कि भाई मुझे चाहिए क्या वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन या वेलोसिटी ऑफ अप्रोच, तो ये होता क्या है, आप जानते हो कि किसी भी वेक्टर के कंपोनेंट्स लिए जा सकते हैं। तो आपको ये समझना होगा यहां पर कि अगर मैं इस वेलोसिटी का एक कंपोनेंट लेता हूं लाइन ऑफ ज्वाइनिंग के अलोंग और लाइन ऑफ ज्वाइनिंग के परपेंडिकुलर, तो बिल्कुल इसके कंपोनेंट्स लिए जा सकते हैं इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में। तो आपको यह समझना चाहिए कि ये वाले वेलोसिटी का जो ये कंपोनेंट आ रहा है, ये कंपोनेंट इस सेपरेशन को कम करना चाह रहा है। देखो ये वेलोसिटी के दो कंपोनेंट लिए आपने, एक ये और एक ये। तो आप समझना इस बात को, जैसे मान लो ये वाली जो लाइन थी, ठीक है, ये वाली लाइन थी, अगर कोई पार्टिकल बस ऐसा चलता है, सिर्फ ऐसा, तो क्या होगा, वो घूमेगा, घूमने लगेगा। और अगर वो सिर्फ ऐसा चलता है तो क्या होगा, वो इस सेपरेशन को कम करेगा। तो आप अभी इस पे फोकस ना करें, आप बस ये ध्यान रखें कि इस सेपरेशन को कम करने वाली वेलोसिटी कौन होगी, ये। और जब हम यहां होंगे तो इसी तरीके से इस u का एक कंपोनेंट आपको देखने को मिलेगा इस डायरेक्शन में लाइन ऑफ ज्वाइनिंग के अलोंग। तो क्योंकि ये वाला कंपोनेंट अभी दूर जा रहा है बी से, तो हम कहेंगे ये वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन। तो सिंपल सी बात ये है जो आपको यहां पे सीधे सीधे सिंपल से शब्दों में दी गई है कि वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन या अप्रोच ये है कंपोनेंट किसका, रिलेटिव वेलोसिटी का। किसी एक पार्टिकल की आपको रिलेटिव वेलोसिटी निकालनी है दूसरे पार्टिकल के रेस्पेक्ट में, और उसका कंपोनेंट लेना है along the line of joining between them, मतलब उन दोनों के बीच की जो लाइन, लाइन ऑफ ज्वाइनिंग है उसके अलोंग। बी के रेस्पेक्ट में ए कुछ ऐसा चल रहा था, बी के रेस्पेक्ट में ए कुछ ऐसा चल रहा था, तो ये वाली वेलोसिटी अप्रोच वाली है और ये सेपरेशन वाली है। तो कुछ नहीं करना, रिलेटिव <coughs> क्या करना है, रिलेटिव वेलोसिटी का लाइन ऑफ ज्वाइनिंग के अलोंग कंपोनेंट ले लेना है। एक बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल देखते हैं, जैसे यहां पर कहा कि पार्टिकल जो था वो रेस्ट पे था ए, और बी जो है वो चल रहा है कुछ वेलोसिटी we से ऐसा। तो आपसे पूछा गया कि बताओ इस टाइम पे वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन कितनी है। तो सबसे पहले आप लाइन ऑफ ज्वाइनिंग निकालेंगे जो दी गई है फिगर में, और ये एंगल आपको पता करना होगा क्योंकि कंपोनेंट लेने के लिए एंगल पता होना चाहिए, वो भी दिया गया है फिगर में। तो आपको बस कुछ नहीं करना, आपको लाइन ऑफ ज्वाइनिंग के अलोंग कंपोनेंट निकाल देना है, तो ये आ जाएगा v cos theta. तो सिंपल सी बात है, यहां पर वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन है v cos theta, मतलब इस लेंथ को बढ़ाने के लिए रेस्पॉन्सिबल कंपोनेंट ये है। और अगर आप थोड़ा ढंग से कहना चाहें तो आप ये कह सकते हैं कि अगर ये वाली लेंथ या डिस्टेंस एल है, ये वाली लेंथ या डिस्टेंस एल है, तो D L by D T, इस लेंथ के जो बढ़ने का रेट है इस मोमेंट पर, it is actually equals to v cos theta. बहुत ही सिंपल चीज है यार। देखो इस डायरेक्शन की बात कर रहा हूं तो इस डायरेक्शन वाली वेलोसिटी ही इस लेंथ को बढ़ा रही होगी, सिंपल सी बात। कोई कहेगा सर उस v sin theta का क्या, तो v sin theta has no role in increasing और decreasing this separation at this moment. तो परपेंडिकुलर वेलोसिटी का कोई रोल नहीं होगा किस डायरेक्शन में, इस वेलोसिटी के परपेंडिकुलर डायरेक्शन है तो कोई रोल नहीं होगा, लेकिन v sin theta के परपेंडिकुलर तो v sin theta का कोई रोल नहीं है, लेकिन v cos theta पूरी तरीके से रेस्पॉन्सिबल है इस सेपरेशन को बढ़ाने के लिए। तो आप ये भी कह सकते हैं, उम्मीद है ये बात समझ में आई होगी। और हम बढ़ते हैं अभी आगे एक और सवाल की ओर, और इस सवाल से समझते हैं कि अभी यहां पर अगर दोनों चीजें मूव करने लग जाए तो क्या हो। अब इस चीज को थोड़ा सा आप ये समझें कि एक्चुअली में क्या हो रहा होगा। एक्चुअली में ये पार्टिकल जो है कुछ ऐसा मूव कर रहा होगा, ए जो है वो ऐसा जा रहा है, ऐसे ही हमारा बी जो है वो मान लो कुछ ऐसा जा रहा है, एक पार्टिकल ऐसा जा रहा है, एक पार्टिकल ऐसा जा रहा है। किसी मोमेंट पर ये दोनों यहां थे, आई बात समझ में, किसी मोमेंट पर ये दोनों यहां थे और इनकी जो वेलोसिटी थी वो थी 10 मीटर पर सेकंड, ये थी 4√2 मीटर पर सेकंड, ये 37 डिग्री, ये 45 डिग्री। आपसे ये पूछा गया कि बताओ find their velocity of separation या अप्रोच। तो ये अप्रोच कर रहे हैं कि सेपरेट कर रहे हैं? तो आपको करना क्या है, आपको सीधे सीधे सबसे पहले तो रिलेटिव वेलोसिटी ढूंढनी है। क्या ढूंढनी है? Relative velocity. कैसे ढूंढेंगे? तो हम सबसे पहले बात करेंगे यहां पर कंपोनेंट्स की। क्या बात करेंगे? कंपोनेंट्स की। क्यों, मैं समझाता हूं अभी। टू डायमेंशनल में जब भी बात होती है तो हम हमेशा कंपोनेंट ले लिया करते हैं। अब तुम कहोगे सर दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन ही लोगे, मैं कहूंगा हाँ जी यार दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन ही लेंगे। सर कौन सी? एक्स और वाई ले लेते हैं। यहां पर आप आदत डालो कि एक्स और वाई ठीक है जैसा भी लेना है, लेकिन कोशिश ये करें कि लाइन ऑफ ज्वाइनिंग के अलोंग और उसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट लें। मतलब ये लाइन ऑफ ज्वाइनिंग है तो इसके अलोंग जो कंपोनेंट आएगा वो आएगा टेन कॉस थर्टी सेवन, और टेन कॉस थर्टी सेवन आपके पास आ जाएगा एट, और ऐसे ही यहां पर आपके पास जो कंपोनेंट आएगा वो आएगा आपके पास कितना, वो आएगा टेन साइन थर्टी सेवन, ये आ जाएगा कितना छह। मतलब ए के पास इस डायरेक्शन में एट है, इस डायरेक्शन में सिक्स है। ऐसे ये फोर रूट टू है तो ये कंपोनेंट आ जाएगा आपके पास फोर और ये कंपोनेंट भी आ जाएगा फोर। अब आपको क्या करना है, वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन और अप्रोच निकालने के लिए ऐसे केसेस में लाइन ऑफ ज्वाइनिंग के अलोंग कंपोनेंट्स कर लो और फिर ए के रेस्पेक्ट में बी की वेलोसिटी देखो या फिर बी के रेस्पेक्ट में ए की वेलोसिटी देखो। तुम बोलोगे ठीक है सर देख लेते हैं। तो हमने क्या कहा, मान लो विथ रेस्पेक्ट टू ए, हम बात कर रहे हैं कैसी, with respect to A. With respect to A अगर मैं देखता हूं तो आपको यह बात समझ में आनी चाहिए कि ए खुद को क्या मान लेगा, वो कहेगा कि भैया हम तो है रेस्ट में, हम कैसे हैं, हम है रेस्ट में। और हमको क्या क्या दिख रहा है, हमको जो है ना बी का जो वेलोसिटी है फोर वो भी दिख रहा है, ये वाली वेलोसिटी फोर भी दिख रही है। लेकिन क्योंकि ए अब रिलेटिव वेलोसिटी निकालने वाला है तो ए क्या करेगा, ए अपने कंपोनेंट्स को अपोजिट डायरेक्शन में ऐड करवा देगा। मतलब ए अपने इस आठ को इस तरफ ऐड करवा देगा, तो ये साहब इसने ऐड करवा दिया इस तरफ, तो ये टोटल हो गया अपने पास कितना, ये हो गया बारह। और ऐसे ही ये अपने इस छह को इस तरफ ऐड करवा देगा, तो इसने अपने इस छह को इस डायरेक्शन में ऐड करवा दिया। और अब आप यहां से कह सकते हो, ध्यान से सुनना पूरी बात, अब आप क्या कहेंगे कि विथ रेस्पेक्ट टू ए, इसको मैं अलग ही लिख देता हूं यार, अलग से पेज में। तो with respect to A B जो है वो इधर आ रहा है कितने से, बारह से, और छह नीचे चार ऊपर, तो नीचे की तरफ आएगा टू, सिंपल, तो वो टू से इधर भी आ रहा होगा। मतलब ए को विथ रेस्पेक्ट टू ए, ध्यान से सुनना पूरी बात, with respect to A B जो है ना वो कैसा जाता हुआ दिखेगा, बी जो है वो कुछ ऐसा जाता हुआ दिखेगा, टू से इधर और बारह से इधर, मतलब रिजल्टेंट जो आएगा वो आएगा ये। तो ये है resultant of B with respect to A, velocity of B with respect to A, और ये डायरेक्शन कुछ ऐसी आई। तो आप समझे, ए और बी ऐसे जा रहे थे, लेकिन अगर तुम ए हो तो तुमको जो मोशन दिखेगा बी का वो कुछ ऐसा दिखेगा। खैर हमें जो निकालना था वो था वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन या अप्रोच। तो आप जरा सोच के बताएं मुझे कि यहां पर आपको क्या दिखता है, ये बी जो है वो सेपरेट हो रहा है कि अप्रोच। तो आप ये देखो कि इसकी जो नेट वेलोसिटी है उसका ये वाला कंपोनेंट ए की तरफ आ रहा है, तो बिकॉज ऑफ दिस हम क्या बोलेंगे यहां पर वेलोसिटी ऑफ अप्रोच है। और जी हां, अगर इस लेंथ को आप कहते हो, ध्यान से सुनना अभी जो मैं लिखने जा रहा हूं, इस लेंथ को अभी इस वक्त अगर मैं कहता हूं एल, तो इस लेंथ का रेट ऑफ चेंज जो आएगा वो आएगा माइनस का ट्वेल्व, क्योंकि ये रेट ऑफ चेंज बारह इस तरफ है तो कम हो रहा होगा, इसलिए माइनस ट्वेल्व। तो dl by D T separation में, सेपरेशन का जो रेट ऑफ चेंज है वो है ट्वेल्व। सर ये जो टू है ये का क्या काम का है यार, टू का अभी काम छोड़ दो, अभी वो क्या काम का है वो हमको एंगुलर वेलोसिटी वाली जब हम कंसेप्ट पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। हालांकि अभी आप इससे रिजल्टेंट वेलोसिटी निकाल सकते हो और काफी कुछ चीजें बता सकते हो। ठीक है, यहां तक मेरे हिसाब से बात समझ में आई होगी। बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हम एक और केस की, और हम कह रहे हैं कि अब अच्छा क्या यहां पर ये Collide हो पाएगा? बिल्कुल नहीं, ये तो ऐसा पास कर जाएगा, Collide नहीं होगा। तो कोई आपसे पूछे यहां कि यार बी जो है वो ए से सबसे नजदीक कब था, तो आप यहां से एक परपेंडिकुलर डाल दो। ये बात समझ में आती है? बी अगर ऐसा मूव कर रहा है तो सेपरेशन कम होती जा रही, कम होती जा रही, इस पॉइंट के बाद बढ़ती जाएगी। तो ए की बी से सबसे नजदीकी डिस्टेंस निकालनी है तो इस पाथ पे आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दो, काम खत्म। एक और चीज बताता हूं, अगर मैं ये एंगल पूछूं तो क्या आप नहीं निकाल सकते? तुम बोलोगे सर क्यों नहीं निकाल सकते, ये एंगल अगर मेरे को निकालना होगा तो मैं बिल्कुल निकाल सकता हूं। Tan theta is two by twelve, perpendicular upon base, खत्म, one by six, theta is tan inverse one by six, ठीक है। और इवन ये लेंथ अगर मुझे पता है तो मैं ये मिनिमम डिस्टेंस भी निकाल सकता हूं जो कि आ जाएगा एल साइन थीटा। मेरे हिसाब से आपको ये बात समझ में आ रही होगी। सेम कंसेप्ट अब हमको हर जगह लगाना है, है ना। चलिए तो एक अगला टॉपिक देखते हैं, एक अगली चीज देखते हैं। मतलब हर बार यही कर देना है आपको जब भी velocity of Separation Approach निकालना है। तो मैंने यहाँ पे मिनिमम डिस्टेंस की भी बात बता दी, ठीक है। अभी आगे और देखेंगे। Condition for uniformly moving particles to collide. अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहे हैं तो Collision कब होगा? अब एक चीज बताइए, जैसे इस पर्टिकुलर केस में मान लीजिए ए आपको, आपने कहा कि भैया ए तो था रेस्ट पे। अच्छा एक और इंपॉर्टेंट बात है, तुम कहोगे सर ये ऐसे ही क्यों चला, इसका क्या कोई एक्सेलरेशन नहीं है क्या? भाई दोनों के दोनों कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहे थे तो रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो है। ये बात समझना, since relative acceleration is zero तो जो वेलोसिटी रहेगी उसी वेलोसिटी से चलता रहेगा। अगर रिलेटिव एक्सेलरेशन होता तो वो वेलोसिटी चेंज होती, डायरेक्शन भी चेंज हो सकता, हो सकता था, मैग्नीट्यूड भी चेंज हो सकता था। लेकिन यहां पे रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो है इसलिए वो इसी वेलोसिटी से चलता रहेगा स्ट्रेट लाइन, है ना। और एक और बात, कोई कहे सर ये मिनिमम डिस्टेंस तो चलो हम निकाल लेंगे, थीटा की वैल्यू मुझे पता है, साइन थीटा मैं निकाल सकता हूं टू बाई ये वाला मैग्नीट्यूड और ये डिस्टेंस अगर दी है सर, लेकिन ये बताइए कि वो मिनिमम डिस्टेंस कितने टाइम में अचीव कर लेगा, तो क्या तुम ये डिस्टेंस नहीं निकाल सकते? मान लो तुमसे ये पूछा, ध्यान से सुनना, तुमसे ये पूछा कि यहां से यहां तक आने में कितना टाइम लगा, तुम्हें यहां से यहां आने में ये वाली वेलोसिटी काम में लेनी है, वीबीए तुम निकाल सकते हो बड़े आसानी से, दोनों का स्क्वायर करके ऐड करके रूट लेना है, डिस्टेंस अपॉन वीबीए टाइम आ जाएगा, time is distance upon speed. आराम से खुल करके सोचो, तुमको बात समझ में आएगी। तो हर चीज बता सकते हैं, ये सब अभी आगे आने वाला है, टेंशन ना लो। तो अभी हम बात कर रहे थे Collision के कंडीशन की, तो Collision कब हो? तो अगर आपने मान लें, अगर आपने ए को और बी को मूव करवाया, और कैसे मूव कर रहे हैं? कांस्टेंट वेलोसिटी से। तो इसके बाद क्या होता है कि ए जैसे ही बी को देखता है तो मान लीजिए बी की जो वेलोसिटी आ रही है वो ए की तरफ ही आ जाती है। Relative velocity of B is along this line. अगर इनकी relative velocity line of joining के अलोंग आ जाए और अप्रोच वाली हो, दूर जाता हुआ नहीं दिखना चाहिए, इस तरफ आता हुआ दिखना चाहिए। मैं क्या कह रहा हूं? मैं कह रहा हूं रिलेटिव वेलोसिटी, जैसे पिछले केस में वो ऐसा जाता हुआ दिख रहा था, तो हो सकता है किसी केस में वो ऐसा जाए, किसी केस में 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 ऐसा जाए, लेकिन जिस केस में वो एक ही तरफ ही आ रहा होगा, ए ने रिलेटिव वेलोसिटी निकाली और उसको दिखता है अरे ये बी तो मेरी तरफ ही आ रहा है भाई, मतलब ये पूरी की पूरी वेलोसिटी इधर ही है, तो इस केस में तो क्या होगा, ये आते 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 इधर ठुक जाएगा, Collide कर जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई इधर रिलेटिव एक्सेलरेशन क्या है, जीरो। तो एक बार को अगर वो उसकी तरफ आ रहा है तो उसकी तरफ आता ही रहेगा। याद करो वो मंकी वाला सवाल, मंकी पे हमने फायर किया था, मंकी के हाथ छूट गए थे फायर होते ही, लेकिन फिर भी गोली उसको लगी थी। क्यों? क्योंकि जैसे मंकी के हाथ छूटे थे तो गोली उसकी तरफ आ रही थी, और फिर रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो है तो गोली तो उसकी तरफ ही आएगी हमेशा और उसको लगेगी ही लगेगी। तो Collision, कंडीशन ऑफ Collision क्या हुई? कंडीशन ऑफ Collision बड़ी ही सिंपल सी बात हुई कि relative velocity along the line of joining आ जानी चाहिए। या इसको मैं कुछ इस तरीके से भी लिख सकता हूं, ध्यान से सुनना, एक, एक और तरीके से लिख सकता हूं कि मैंने क्या कहा, मैंने ये कहा कि अगर इसका पोजीशन वेक्टर था आर ए, इसका पोजीशन वेक्टर था आर बी, इसका पोजीशन वेक्टर था आर बी, ये आर ए और ये आर बी, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूं कि इफ वी ए बी वो जो है पैरेलल आ जाए किसके, बी ए वेक्टर के, तो बस काम खत्म है, काम खत्म है। अगर V A V B, O sorry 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 sorry, V B A, V B A, B की वेलोसिटी ए के रेस्पेक्ट में इस तरफ हो, या फिर ए की velocity with respect to B जो है, ए की velocity with respect to B वो ऐसी हो, कैसी, ए बी के अलोंग, तो हम कहेंगे कि Collision हो जाएगा। तो if the two particles are moving with uniform velocities and the relative velocity of one particle with respect to other particle is directed towards each other, then they will collide. बहुत ही सिंपल सी चीज है। जैसे कि यहां पर बात करते हैं तो आपसे पूछा है particle A and particle B are moving with constant velocity, वापस ये ऐसे जा रहे हैं, तो तुम बोलोगे सर Collision तो होगा ही होगा ना, अगर ये ऐसे जा रहे हैं तो देखो ये इंटरसेक्ट कर रहा है तो Collision तो होगा ही होगा।
तो जरा पीछे आओ एक बार। सर क्यों आए पीछे, इधर देखो, ये भी तो ऐसे जा रहा था। हाँ सर, तो यहां पे भी Collision होना चाहिए था, फिर तो इंटरसेक्ट कर रहे, तो हुआ नहीं था वो, तो कहां Collide कर रहा है सर, क्यों नहीं हुआ, यहां तो दिख रहा है। अरे मेरे भाई, ये किसने कहा कि जितने टाइम में ये यहां पहुंच जाएगा ये भी उतने ही टाइम में वहां पहुंच जाएगा? पाथ इंटरसेक्ट करने से ही थोड़ी ना Collision हो जाएगा। जितने टाइम में ये यहां से यहां पहुंच रहा है उतने ही टाइम में ये यहां से यहां पहुंचेगा, तब Collision होगा। अब ऐसा भी हो सकता है कि इस पॉइंट पे ए पहले पहुंच जाए, बी बाद में पहुंचे, बी पहले पहुंच जाए, ए बाद में पहुंचे, तो Collision नहीं होगा, है ना, जैसा कि उस केस में था। तो इस केस में Collision नहीं हुआ था। तो यहां भी Collision होगा कि नहीं होगा वो कैसे पता करेंगे? बेस्ट तरीका is relative. तो क्या किया हमने, कुछ खास नहीं। सबसे पहला काम हमको जो करना है वो है एक कंपोनेंट्स लिख लेना। तो पांच और ये तिरपन है, तो ये आ जाएगा अपने पास थ्री मीटर पर सेकंड और ये आ जाएगा अपने पास चार, फाइव कॉस फिफ्टी थ्री, फाइव साइन फिफ्टी थ्री। ऐसे ही फोर रूट टू, तो ये अपने पास आ जाएगा चार और ये आ जाएगा अपने पास चार। उम्मीद है आप बात समझ गए होंगे कि यहां पर ये Collide होगा कि नहीं, क्योंकि सवाल में क्या पूछा है, find whether they will collide और not, and if yes then find the time of collision. कितने टाइम में वो Collide कर जाएगा। ये जो दूरी दी गई है इनके बीच की इस वक्त पे है बारह मीटर। चलो देखते हैं ये दूरी कितनी है, अपने को बारह मीटर दी गई है। तो मैंने कहा यार विथ रेस्पेक्ट टू ए, अच्छा ए और बी मैंने बताया ही नहीं फिगर में कौन है, तो ये ए है और ये बी है, ठीक है। तो ए ने बी को देखा और ए क्या बोलेगा कि बी भैया तुम्हारे जो कंपोनेंट्स हैं वो तो मुझे दिखते हैं, लेकिन क्यों, क्योंकि मैं भी मूव कर रहा हूं तो मैं अपने वेलोसिटीज को अपोजिट डायरेक्शन में ऐड करवाऊंगा। तो ये तीन जो था इसको मैं अपोजिट डायरेक्शन में ऐड करवाऊंगा, और जो ये चार था इसको भी मैं अपोजिट डायरेक्शन में ऐड करवाऊंगा। और तुम्हें यहां से साफ साफ दिखेगा कि ये चार को ये चार ने काट दिया और ये तीन प्लस चार ये आ गया सात। तो साफ साफ यहां से हमें ये दिख रहा है कि सात मीटर पर सेकंड से, कितने से, सात मीटर पर सेकंड से ये इसको अप्रोच कर रहा है। और ये रिलेटिव वेलोसिटी भी है। तो velocity of B with respect to A is actually seven minus I cap बोल देता हूं, अगर ये डायरेक्शन आई कैप लेता हूं तो मैं, तो ये माइनस आई कैप हो गई। और अब होना क्या है इस बात को समझो जरा। ये चल रहा है सात से, तो ए को क्या लग रहा है कि ए को लग रहा है यार ये तो यहां से आया और टकरा गया, तो ए के हिसाब से कितना चला, बारह मीटर, कितने स्पीड से, सात से, तो टाइम कितना होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, खत्म।
डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से आपको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, तो ऐसे Collision यहाँ पर हो जाएगा, है ना, इस तरीके से Collision हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं एक और नए केस की। वैसे ये बात मैंने कर दी है कि minimum maximum distance between the two particles, कि मिनिमम और मैक्सिमम डिस्टेंस दोनों पार्टिकल्स के बीच में आ, कब होगी, है ना। तो हम वैसे खैर मिनिमम की बात कर ले तो आप ये ध्यान रखो, जैसे अगर आप वन डी में बात करते हो कि कोई पार्टिकल ऐसा जा रहा है, है ना, और दूसरा पार्टिकल भी ऐसा जा रहा है, लेकिन जब आपने देखा ए और बी को चलते हुए, तो ए के रिलेटिव जब आप बात कर रहे हो, ध्यान से सुनना, आप कैसे बात कर रहे हो, ए के रिलेटिव बात कर रहे हो, ए के रिलेटिव बात कर रहे हो, तो आपको दिखता है कि ये बी जो है ना पहले दूर गया, दूर गया, दूर गया, दूर गया, फिर रुका और फिर वापस आ गया। एक तो केस ये हो सकता है, या ऐसा भी हो सकता है कि बी जो है पास आया, पास आया, पास आया, यहां पे रुका और वापस चले गया। ध्यान से सुनना इन बातों को। एक केस तो ऐसा जिसमें बी आया और फिर वापस चले गया, एक केस ऐसा बी इधर गया और फिर वापस इस तरफ आ गया। दोनों ही केसेस में यहां पे इसने डायरेक्शन चेंज करी, किसने, बी ने, किसके रेस्पेक्ट में, ए के रेस्पेक्ट में। तो आप इस बात को समझें कि जब भी ये देखो मैक्सिमम, यहां पर क्या मैं कह दूं कि ए और बी के बीच का सेपरेशन मैक्सिमम था, दोनों मूव कर रहे थे, लेकिन ए ने जब देखा तो बी ऐसा चलता हुआ दिखा। तो जब ए के रेस्पेक्ट में बी मैक्सिमम सेपरेशन पे होगा, मतलब उस वक्त बी जाके रुका होगा ना भाई, चला चलते चलते डायरेक्शन चेंज करिए, मतलब यहां रुका होगा। तो जब ये रुकेगा तब क्या आपको ये बात समझ में आती है कि बी के रेस्पेक्ट में ए की वेलोसिटी या ए के रेस्पेक्ट में बी की वेलोसिटी जीरो होगी? हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं ए के रेस्पेक्ट में बी ने डायरेक्शन चेंज करी, यहां मतलब वो रुका होगा, मतलब रिलेटिव वेलोसिटी जीरो हुई होगी। और अगर रिलेटिव वेलोसिटी जीरो है, इसका मतलब दोनों की वेलोसिटी सेम है। रिलेटिव वेलोसिटी जीरो कब होती है? जब दोनों की वेलोसिटी सेम होती है। तो आप इस बात को समझें, या ऐसा आप बोल दें कि जब ना ही कोई वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन होगी और ना ही अप्रोच, जब दोनों के बीच में कोई रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन और अप्रोच नहीं बचेगा, तो हम कहेंगे कि वो मैक्सिमम या मिनिमम डिस्टेंस पे। जैसे वो इधर आया आया आया, फिर रुक गया, रुक गया मतलब ना अप्रोच कर रहा है, यहां पे वो सेपरेट हो रहा था तो आप सेपरेट नहीं कर रहा इस मोमेंट पे, यहां वो अप्रोच नहीं कर रहा। कुल मिला के यार अगर मैं और सीधे से शब्दों में समझाऊं तो इतनी सी बात है। तुमको क्या सिखाया है, तुम बोलोगे सर आपने ये सिखाया है कि वेलोसिटी ऑफ अप्रोच का मतलब होता है सेपरेशन कम हो रही है लगातार, और अगर वो वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन है वहां पर तो सेपरेशन बढ़ रही है। तो मैंने कहा यार इस बार जो है ना मैक्सिमम है उसकी डिस्टेंस, मतलब या तो वो उसके मिनिमम डिस्टेंस पे या मैक्सिमम डिस्टेंस पे, मतलब वो दूर जा रहा था तो और दूर नहीं जा रहा।
है ना। मैक्सिमम सेपरेशन मतलब वहाँ जा, वो दूर जा रहा था तो अब और दूर नहीं जा रहा, मतलब अब उसने सेपरेट होना बंद कर दिया है। और अगर वो पास आ रहा था तो अब और पास नहीं आ रहा, डायरेक्शन उसने चेंज कर ली। तो ऐसी जगह पर वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन और अप्रोच क्या हो जाएगी, जीरो। तो if the separation between the two particle decreases and after some time it starts increasing, पहले वो डिक्रीज हो रही थी और फिर बाद में बढ़ने लग गई, तो तुम क्या बोलोगे, जिस मोमेंट पे वो डिक्रीज होते होते बढ़ने लगी उस मोमेंट पे सेपरेशन मिनिमम थी। Okay, then the separation between them will be minimum at that instant. Velocity of approach changes to velocity of separation. जहाँ पर velocity of approach velocity of separation में चेंज हो गई है, मतलब उस इंस्टेंट पे वेलोसिटी ऑफ अप्रोच जीरो होगी। तुम बोलोगे यार नहीं, नहीं, नहीं समझ रहा सर, नहीं समझ रहा। मैं ये कह रहा हूं यार, ये इधर आ रहा था, अप्रोच कर रहा है, अप्रोच कर रहा है, अप्रोच कर रहा है, अप्रोच कर रहा है, अब सेपरेट कर रहा है। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम से पहले तक अप्रोच था, इस पॉइंट ऑफ टाइम के बाद तक सेपरेशन। तो यही वो मोमेंट है जहाँ पे सेपरेशन मिनिमम है ए और बी के बीच में। बस वही बात मैंने आपको यहाँ बताई थी कि ए के रेस्पेक्ट में बी अगर ऐसा जा रहा है तो मिनिमम सेपरेशन निकालने के लिए परपेंडिकुलर डाल दो, क्योंकि अभी इस वक्त बी की velocity with respect to A कैसी है, perpendicular to the line of joining. बात को समझना, बी अगर ऐसा आ रहा है तो ए के रेस्पेक्ट में बी की वेलोसिटी ऐसी आ रही है, तो इस वेलोसिटी का कोई कंपोनेंट नहीं है यहाँ पर, इसलिए there is no velocity of separation और अप्रोच, और यहाँ पे सेपरेशन कैसी होगी, मिनिमम। तो मैं आपको बस इतना कहना चाह रहा हूँ कि अगर ए के रेस्पेक्ट में आपको बी या तो इधर या इधर कैसा भी आता हुआ दिखता है, ध्यान रखना ये रिलेटिव है, तो आप बस क्या कर दीजिए, आप जो है इधर से एक परपेंडिकुलर डाल दीजिए, यही जो सेपरेशन होगी वो मिनिमम सेपरेशन होगी। बात को समझना। और ये velocity of B with respect to A है, क्योंकि इस वक्त इस रिलेटिव वेलोसिटी का कोई कंपोनेंट है ही नहीं, तो सेपरेशन जो है आपकी कैसी होगी, मिनिमम। देखो ना यार, बात ऐसे जा रहा है तो यही तो मिनिमम सेपरेशन होगी। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम इस केस की, ठीक है। इस केस में आपको क्या दिया गया है, इस केस में आपको जो है साफ-साफ बता रखा है कि भाई हमारे पास एक पार्टिकल है या एक शिप है वन और एक शिप है टू। ये है वन इस डायरेक्शन में जा रहा है, टू इस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। Two ships are ten kilometre apart, ये दोनों के बीच का सेपरेशन कितना है, ten. On a line joining north south, ये नॉर्थ ये south. The one farther north is streaming west, तो जो नॉर्थ साइड में वो वेस्ट डायरेक्शन में जा रहा है with 20 kilometre per hour, and the other is streaming north at इतना, तो दूसरा नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा है। ये नॉर्थ, ये ईस्ट, ये वेस्ट और ये साउथ, ठीक है। अब आपसे पूछ रहा है what is their distance of closest approach and how long they take to reach it. उन्हें कितना वक्त लगेगा इस डिस्टेंस तक पहुँचने में जब उनके बीच की सेपरेशन मिनिमम होगी। कुछ इसमें खास नहीं करना आपको, बस एकदम बच्चों वाला के, खेल है ये। यहाँ आपको करना क्या है, आपको वन जो था, शिप नंबर वन जो है उसके रेस्पेक्ट में बैठ जाओ या, या टू के रेस्पेक्ट में बैठ जाओ। तो वन के रेस्पेक्ट में जब आप बैठेंगे तो आप क्या कहेंगे, आप कहेंगे कि सर मुझे जो है ना टू की वेलोसिटी तो दिखती है, लेकिन मुझे साथ ही साथ मेरी जो वेलोसिटी है वो भी दिखती है अपोजिट डायरेक्शन में, तो तुम कुछ ऐसा इसको ऐड करवा दोगे, खत्म। अब तुम बोलोगे सर यहाँ तो कंपोनेंट आपने लिए नहीं, क्यों लूँ भाई, लेने की जरूरत ही नहीं है, रिलेटिव वेलोसिटी निकालनी है, ये ऑलरेडी लाइन ऑफ ज्वाइनिंग के अलोंग है, ये ऑलरेडी परपेंडिकुलर है, अगर कुछ एंगल होते तो मैं कंपोनेंट लेता। और फिर मुझे क्या करना होगा, और फिर मुझे जो है रिजल्टेंट वेलोसिटी देखनी होगी। तो आपको ये बात समझ में आनी चाहिए कि रिजल्टेंट वेलोसिटी जो यहाँ से आएगी वो कुछ ऐसी आएगी, और वो जो वेलोसिटी आएगी वो ऑब्वियसली अभी आप अगर देखोगे तो वो इस पाथ के अलोंग ऐसा मूव करते हुए आपको महसूस होगा। तो आपको ये समझना चाहिए क्या कि with respect to one, one के रेस्पेक्ट में टू जो है वो ऐसा जाते हुए इसको दिखेगा। तो अगर आपको क्या निकालना है, अगर आपको यहाँ से मिनिमम डिस्टेंस निकालनी है तो ये रही साहब, क्या कर दो, समझो बात को भाई, तुम वन हो, तुम वन पे बैठे हो, तुमको टू ऐसा जाते हुए दिख रहा है, तो परपेंडिकुलर उठा के पटको बस यहाँ पर, तो ये नब्बे डिग्री पे डाला हमने। अब ये लेंथ आपको पता है ये कितनी दे रखी है, ये दे रखी है दस किलोमीटर, और ये एंगल आ जाएगा आपके पास पैंतालीस डिग्री। तुम बोलोगे कैसे आया पैंतालीस, भाई बीस इधर और बीस इधर, तो एक कंपोनेंट बीस, दूसरा भी बीस, तो tan theta is twenty by twenty one. नहीं आया समझ में, देखो ये भी तो बीस है, ये बीस और ये कंपोनेंट और ये कंपोनेंट, तो ये बीस और बीस मिलके कितना आएगा, ये आ जाएगा ट्वेंटी रूट टू इस डायरेक्शन में, और ये एंगल आ जाएगा फोर्टी फाइव। तो आपको ये बात समझनी होगी यहाँ पर कि ये जो आ रहा है वो आ रहा है आपका ट्वेंटी रूट टू, और यहाँ इस इसको अगर मैं नाम दे दूं, इस पॉइंट को मैं थ्री नाम दे देता हूं कि थ्री पे जाके ये मान लो मिनिमम सेपरेशन आ रही है, तो ये 45 डिग्री था, तो टेन ये राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा है, ये हाइपोटेनियस हो गई, तो ये वाली जो लेंथ आएगी वो आ जाएगी टेन साइन फोर्टी फाइव। तो आपको ये बात समझ में आनी चाहिए कि ये आपका आएगा फाइव रूट टू किलोमीटर। तो ये दोनों ऑप्शंस तो वैसे ही हट गए क्योंकि इसमें पंद्रह पंद्रह किलोमीटर दिया हुआ है।
और फिर और फिर आपको जो टाइम निकलेगा यहां से यहां जाने का टाइम, तो कितने स्पीड से चला भाई ये, ये चला ट्वेंटी रूट टू से, और ये डिस्टेंस कितनी है, ये डिस्टेंस भी आएगी अपने पास टेन कॉस फोर्टी फाइव, ठीक है। इसको नाम दे देता हूं यार मैं, तो ये पॉइंट को बोला मैंने ए, ये बी, तो आपको समझ में आना चाहिए कि ए बी जो आ रहा है वो आ रहा है टेन कॉस फोर्टी फाइव मतलब फाइव रूट टू। तो टाइम जो लगेगा ए से बी जाने में शिप टू को, तो वन के हिसाब से टू कितने से चल रहा है, ट्वेंटी से नहीं चल रहा, ट्वेंटी रूट टू से चल रहा है, तो डिस्टेंस जो कि है five root two upon twenty root two, तो ये कटा, ये कटा, ये कटा, ये कटा, ये आ गया फोर, तो वन बाय फोर आवर्स, और वन बाय फोर आवर्स, तो इसको जो है किससे डिवाइड मल्टीप्लाई कर दो साठ से, तो ये मिनट्स में आंसर आ जाएगा और अपना आंसर ए आ जाएगा, खत्म। सिंपल सा ये तरीका सॉल्व, सिंपल सी तरीके से सॉल्व हो गया, ठीक है। तो ऐसा करते हैं हम पीछे भी चल चलते हैं उसी सवाल में कि अगर आपको यहां पे ये कहता कि यार मुझे तो बताओ कि ये सेपरेशन कितनी आ रही है, तो मैंने बताया था ना कितना एल साइन थीटा, ए को वो इधर से जाते हुए दिख रहा है, तो कुछ नहीं करना यार, तुम खुद सोचो कि अगर वो ऐसे जाते हुए दिख रहा है तो बस एक परपेंडिकुलर डाल दो। अब एल साइन थीटा जो है वो क्या है, मिनिमम डिस्टेंस है दोनों के बीच की। मिनिमम डिस्टेंस कितनी आ रही है, एल साइन थीटा। एल उस, उस वक्त पे डिस्टेंस थी। साइन थीटा कैसे निकालोगे? साइन थीटा निकालने का बहुत ही सिंपल तरीका है। इस ट्राइंगल को देखो जरा, ये जो ट्राइंगल है तुम्हारे पास जो दो और बारह से मिलके बना है, तो ये तुम आराम से निकाल सकते हो। ट्वेल्व का स्क्वायर one forty four, one forty four plus four, one forty eight. तो ये वाला जो एंगल है थीटा, तो साइन थीटा तुम बड़े आसानी से लिख सकते हो, ये आ जाएगा two by root of one forty eight, two by root of one forty eight. मान लो लेंथ तुम्हें वन फोर्टी एट मीटर ही दी गई थी, रूट ऑफ वन फोर्टी एट, तो आंसर क्या आया तुम्हारे पास, टू मीटर्स आ जाता। अगर ये लेंथ मान लो रूट ऑफ वन फोर्टी एट ही तुम्हें दिया गया है तो आंसर आ जाता टू मीटर्स। इस तरीके से तुम ये चीज निकाल सकते थे। अच्छा सर ये कैसे निकालेंगे, यहां से यहां तक का टाइम, तो बड़ी आसानी से निकाल लोगे। टाइम जो आएगा, कितना डिस्टेंस चला इसने, ए के हिसाब से इसने चला एल कॉस थीटा, ए के हिसाब से इसने चला एल कॉस थीटा, कितने स्पीड से, वी बी ए से। तो एल कॉस थीटा क्या लिखूंगा, कॉस थीटा लिखूंगा मैं ट्वेल्व बाय रूट ऑफ वन फोर्टी एट, और वी बी ए कितना लिखूंगा भाई साहब मैं, वी बी ए मतलब ये वाली वेलोसिटी वो है रूट ऑफ वन फोर्टी एट।
तो ये आंसर आ जाएगा 12 by one forty eight into L, तो ये आपका टाइम आ जाएगा। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आई होगी। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं बड़े आसानी से, ठीक है। इस तरीके से आप जो है सॉल्व कर सकते हैं बड़ी आसानी से, ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है ना। तो यहां तक मेरे हिसाब से कोई तकलीफ किसी को होगी नहीं। बढ़ते हैं हम आगे और बात करते हैं जो हमारा केस चल रहा था। तो ये सवाल हमने देख लिया था, ठीक है। तो एक और सवाल देखते हैं। अब सवाल देखो क्या दे रखा है, यहां बोल रखा है कि two particles A and B are projected in a vertical plane with same initial speed u naught. अच्छा, प्रोजेक्टाइल की बात हो रही है भाई साहब, यहां ध्यान से सुनना, प्रोजेक्टाइल की बात हो रही है। projectile motion मतलब एक पार्टिकल को फेंक दिया तो ये कुछ ऐसा जाएगा, दूसरे पार्टिकल को फेंक दिया तो ये भी कुछ ऐसा जाएगा। आ रही है बात समझ में? एक पार्टिकल को कुछ ऐसा फेंक दिया, दूसरे पार्टिकल को कुछ ऐसा फेंक दिया, projectile motion हो रहा है। अच्छा ठीक है, तो क्या करें सर, पढ़ो आगे क्या दिया हुआ। तो सेम इनिशियल स्पीड, दोनों की स्पीड you not है, थीटा सेम दिया हुआ है, इसका पॉइंट ओरिजिन है, इसको कहीं यहां से फेंक दिया तो इसका कोऑर्डिनेट आपको दिया हुआ है एल और माइनस एच, बी का जो कोऑर्डिनेट है वो है एल और माइनस एच, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से एक को इधर फेंक दिया, एक को इधर फेंक दिया। अब ये कह रहा है कि path of the particle A with respect to particle B will be. सबसे पहले पाथ की बात हो रही है। प्रोजेक्टाइल में मैंने आपको एक कहानी बता रखी है कि हमारे पास प्रोजेक्टाइल मत बोल देना इसको, पैराबोलिक पाथ होगा। रिलेटिव पाथ पूछ रहा है of A with respect to B, relative path पूछ रहा है यहां पर। तो सबसे पहली चीज ध्यान रखना, हमने प्रोजेक्टाइल में एक केस पढ़ा है कि जब जीरो एक्सेलरेशन होगा तब तो पता ही है सबको कि स्ट्रेट लाइन में मूव करेगा वो, लेकिन जब कांस्टेंट एक्सेलरेशन होगा तो दो केस बनते हैं, स्ट्रेट लाइन और पैराबोला। स्ट्रेट लाइन कब बनता है? जब वेलोसिटी या तो जीरो हो या वेलोसिटी एक्सेलरेशन के अलोंग या एंटी पैरेलल हो, और अगर वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के बीच में कुछ एंगल होगा जो ना जीरो है और ना ही 180, तो पैराबोला ही बनेगा। ये सारी चीज मैंने प्रोजेक्टाइल में आपको समझा रखी है इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी वाले लेक्चर में, ठीक है। खैर तो अभी हम यहां पर आते हैं और बात करते हैं। तो सबसे पहली कहानी तो यही हो जाती है कि भाई साहब मुझे जो है इधर जो दिया है वो पहले देखें कि क्या क्या दिया है। तो ए को जो है हमने प्रोजेक्ट कर दिया कितने से, you not से और थीटा एंगल, और यहां पर हमारे पास कुछ है बी, बी थोड़ा ऐसे नीचे, तो ये बी जो था इसको हमने प्रोजेक्ट कर दिया कुछ इस डायरेक्शन में you not से, और ये एंगल कितना है अपना थीटा। इसके कोऑर्डिनेट दिए गए हैं हमें एल कॉमा माइनस एच, मतलब नीचे ये डिस्टेंस एल है, ये डिस्टेंस एच है, है ना, ये डिस्टेंस कितनी है एच और ये है एल। अब ध्यान से सुनना, मैं क्या कहता हूं विथ रेस्पेक्ट टू बी जरा चीजों को देख लेता हूं। तो बी क्या बोलेगा, बी कहेगा कि यार तू मेरी वेलोसिटी ले ले, किसके रेस्पेक्ट में देख रहे हैं हम? विथ रेस्पेक्ट टू बी। तो जैसे ही तुमने देखा, ऐसा नहीं कि सर ए क्यों नहीं लिया, ए ले लो, तुम्हारी मर्जी। तो बी के रेस्पेक्ट में मैंने क्या किया, बी, बी की वेलोसिटी किधर थी, इस डायरेक्शन में थीटा पे थी, वो ध्यान है ऐसी थी, तो डायरेक्ट अपोजिट ऐड करवा दी मैंने ऐसे। अब तुम मुझे ये बोलोगे कि सर ऐसा आप क्यों कर रहे हो, ऐसा सर आप क्यों कर रहे हो, अभी तो आपने बताया था कि वो जो लाइन ऑफ ज्वाइनिंग है उसके अलोंग कंपोनेंट्स लें, तो आपने ऐसा कुछ तो किया नहीं सर, इसमें तो आपको कुछ ऐसा करना चाहिए था, आपने जो सिखाया है, आपने जो सिखाया है उसके अकॉर्डिंग तो सर आप कुछ ऐसा करते कि ये लाइन ऑफ ज्वाइनिंग निकालते, इसका फिर इधर कंपोनेंट लेते, इधर कंपोनेंट लेते और फिर देखते चीजें क्या हो रही हैं क्या नहीं हो रही। मैंने कहा यार मैं क्यों देखूं, लेकिन ऐसा मैं क्यों उस तरीके से जाऊं, क्योंकि देखो आईआईटी वालों को भी पता है कि भैया तुमने इस तरीके से पढ़ा है, तुम्हारे मास्टर ने तुमको ऐसे पढ़ाया होगा कि लाइन ऑफ ज्वाइनिंग के अलोंग जो है कंपोनेंट ले लो और परपेंडिकुलर कंपोनेंट ले लो, वो एक अप्रोच है। लेकिन कई बार अगर उस अप्रोच से भी ज्यादा इजी अप्रोच आपको दिख रही है और बल्कि वो अप्रोच बड़ी कॉम्प्लेक्स हो जा रही है, तो आप उससे चले। तो सर हमको कैसे पता लगेगा? तो यार इधर देखो ना, आपको क्या दिख रहा है, एंगल सेम दे दिए ना, तो थोड़ा सा आप सोचो कि अगर इसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में थी तो डायरेक्ट उल्टा करके देख लो, कंपोनेंट लेने से पहले एक बार इसको पलटा के देख लो। अब पलटा के देख ला, देखा, देख लिया तो मजा आ गया सीधे। कैसे भाई? क्योंकि यहां पर समझना इस बात को, ये अप्रोच से अलग चलना पड़ेगा हमें, क्योंकि यार सवाल की, अ, फ्रेमिंग को देखो, क्वेश्चन फ्रेमिंग इस तरीके से की गई है कि आप डायरेक्ट देखकर ज्यादा आसानी से चीज कर सकते हैं बिना कंपोनेंट लिए। तो हम क्या करेंगे, हम सीधे सीधे यहां पर इसको चिपका देंगे और अब आपको पता लग रहा है कि दोनों के कॉस कंपोनेंट तो ऐड हो जाएंगे और दोनों के साइन कंपोनेंट जो है वो एक दूसरे को कैंसल आउट कर देंगे। दोनों के साइन कंपोनेंट जो है वो एक दूसरे को कैंसल आउट कर देंगे, साइन साइन। और यहां से फिर मुझे ये पता लगता है कि ये जो पार्टिकल होगा A with respect to B it is moving on this line. अरे सर कैसे, तो प्रोजेक्टाइल कर रहे थे। अरे अरे रुको रुको रुको, यहां तक समझ में आया, वेलोसिटी ये आ गई। हाँ तो ये बोल दूं क्या, ये वेलोसिटी है ए की विथ रेस्पेक्ट टू बी। हाँ सर। अच्छा दोनों का एक्सेलरेशन कितना है सर? एक्सेलरेशन ऑफ ए है अपना जी डाउनवर्ड्स और एक्सेलरेशन ऑफ बी भी है अपना जी डाउनवर्ड्स। या इसको और तरीके से लिखें तो हम कह सकते हैं माइनस का जे कैप माइनस का जे कैप। अच्छा भाई तो बताना जरा acceleration of A with respect to B कितना होगा सर? वो तो जीरो होगा। अब अगर रिलेटिव एक्सेलरेशन, माना दोनों का एक्सेलरेशन था, माना दोनों का एक्सेलरेशन था, लेकिन रिलेटिव एक्सेलरेशन तो जीरो है, और रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो है, इसका मतलब रिलेटिव वेलोसिटी को कोई भी ऐसी ताकत नहीं है जो चेंज करके बता दे, क्योंकि एक्सेलरेशन ही नहीं है। तो रिलेटिव वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी, मतलब वो ऐसा सीधे एक स्ट्रेट लाइन में जाएगा, तो the path is actually straight line. गड़बड़ी कर दी हमने, आंसर पहले इधर टिक कर रखा है स्टार मार्क कर, तो straight line parallel to X axis. आगे भी ऐसा ही फफूंद करी हुई है क्या मैंने? शायद नहीं। अगले point, minimum distance between the particle A and B during the motion. अब बताओ क्या तुम वो वाली अप्रोच काम में आ रही है कहीं पर? बिल्कुल नहीं यार, यहाँ सीधे दिख रहा है मुझे कि ए जब ऐसा मूव कर रहा है, अब बताओ ए जब ऐसा मूव कर रहा है, ये ऑलरेडी परपेंडिकुलर है ही, तो बी से उसकी मिनिमम डिस्टेंस तो हमको पता ही है सीधे सीधे कितनी है, एच। एकदम रद्दी सवाल था ये, था कि नहीं? एच खत्म। Time when separation between A and B is minimum. और लो भाई कितने स्पीड से चल रहा है? Two u naught cos theta से। अच्छा कितनी लेंथ इसने ट्रेवल करी? एल। तो कितना टाइम लगेगा? टाइम लगेगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। खत्म, खत्म भाई। तो distance L upon two u naught cos theta C. कुछ नहीं है इसमें, थोड़ा सा बस जस्ट अप्रोच के अपोजिट हम, मतलब अप्रोच के अकॉर्डिंग नहीं चले हम, जो हम कर, किया करते थे, हमने डायरेक्ट इस तरीके से देख लिया। तो कई बार ऐसा भी ध्यान रखना, कई बार अगर तुम्हें दिख रहा हो ना कि दोनों की वेलोसिटी सेम सेम है, तो भैया डायरेक्ट ही कर लिया करना, क्योंकि तुम जानते हो क्या कि दो इक्वल वेक्टर्स का एडिशन उनके एंगल बाइसेक्टर के अलोंग आता है। तो एक ये पॉइंट पकड़ के चलना, दिमाग में बैठा के चलना, रिलेटिव वेलोसिटी अगर कभी, सॉरी इंडिविजुअल स्पीड अगर सेम हो तो डायरेक्ट ही करके देख लेना, उसमें ज्यादा कोई पछड़ा रहता नहीं है ना। चलो बाकी कई बार ऐसा होगा कि डायरेक्ट करने में और कंपोनेंट लेकर करने में कोई डिफरेंस रहेगा नहीं। तो अभी हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं एक नए केस की। टाइम देख लिया जाए एक बार, ओके। तो अभी हमारा जो केस है एक स्पेशल केस ऑफ Collision है, है ना। Collision की हमने बात कर ली। Collision होने के लिए क्या होना चाहिए? रिलेटिव वेलोसिटी जो है वो लाइन ऑफ ज्वाइनिंग के अलोंग ही आनी चाहिए और अप्रोच होनी चाहिए। अब हम बात कर रहे हैं स्पेशल केस ऑफ Collision. अब यहाँ पर तुम्हें एक केस दिया हुआ है, है ना, बहुत सारे केसेस दे रखे हैं, उसमें चलिए एक केस वन मैं बोल देता हूं या एक ऐसा करके पॉइंट हम डाल देते हैं। इसमें क्या खास बात है वो सुनो। ओ एक पॉइंट है, मैंने कहा ये फिक्स्ड पॉइंट है, तुमने कहा ठीक है सर ओके फिक्स्ड पॉइंट है, हमने मान लिया, ठीक है। और एक पार्टिकल है ए जो कि कुछ इस तरीके से मूव करता है। ध्यान सुनना, मैं क्या कह रहा हूं कि A is moving, A is moving with constant speed constant speed u in such a way, in such a way, in such a way that its velocity always makes an angle, always makes an constant angle, constant angle theta with the radius vector, ठीक है, या विद द रेडियस बोल देते हैं, with the radius with respect to O। अब तुम बोलोगे यहाँ कोई सर्कल तो है नहीं, तो रेडियस कहाँ से है? रेडियस कई बार इसको भी बोल दिया, डिस्टेंस को भी रेडियस बोल दिया जाता है। तो दोनों के बीच की जो लाइन ऑफ ज्वाइनिंग आ रही है ना ओ और ए की, उससे जो एंगल बन रहा है, या ऐसा भी कह सकते हो with the line of joining, with the line of joining कौन से पॉइंट्स को, ओ एंड ए, जैसा कि आपको यहाँ दिख, दिखा दे रखा है। अब तुम कहोगे कि सर हमें जो है ना यहाँ पर देखो <clears throat> ये चीज जो है समझ नहीं आई, आप क्या कहना चाहते हो, कैसे मूव कर रहा है हम समझे नहीं, क्या ये स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है? चलो देख लेते हैं। अगर तुमको लगता है कि ये स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है तो आप पूरी तरीके से गलत है। क्यों? क्योंकि स्पीड तो इसकी कांस्टेंट रहेगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं, लेकिन अगर ये स्ट्रेट लाइन आप बोल देते हो तो अब देखो क्या ए का अभी इस मोमेंट पे एंगल थीटा रहेगा? जी नहीं, यहां तो 90 हो गया और आगे जाके वो ऑब्ट्यूस हो जाएगा। तो हम कह रहे हैं कि यार ये तो कुछ इस तरीके से मूव कर रहा है कि एंगल भी वही का वही रह रहा है, एंगल भी चेंज नहीं हो रहा। अब यार ऐसा कैसे मूव कर सकता है, इस बात को थोड़ा समझने की कोशिश अगर आप करेंगे तो ये कुछ ऐसा मूव कर रहा होगा, थोड़ा ध्यान देना सर, ऐसा मूव कर रहा होगा कैसे? देखो अगर ये चलते चलते अपनी डायरेक्शन को बदले, ये चले भी और डायरेक्शन को बदले भी, तो क्या होगा कि अभी जब ये मान लो किसी इस मोमेंट पे पहुंचता है तो इसकी स्पीड जो है वो तो इस डायरेक्शन में है ही, और ये एंगल देखो थीटा वापस बन जाएगा। मतलब वो जो एंगल, अगर वो स्ट्रेट लाइन में चलता था तो वो एंगल बढ़ता था ना, तो उस एंगल को कम करने के लिए ये यू झुक जाएगा इधर। तो ये कैसा चल रहा है, ये कुछ इस तरीके से चलेगा कि हमेशा जो है वो थीटा एंगल बनाएगा वेलोसिटी, मतलब वो जैसे ही आगे बढ़ेगा तो एंगल को बढ़ने नहीं देगा, वो झुक जाएगा, तो वो ऐसा बेंड होते जाएगा, बेंड होते जाएगा, बेंड होते जाएगा। आई बात समझ? तो कुल मिला के वो क्या होते जाएगा, वो बेंड होते जाएगा।
और जी हाँ कुछ ऐसा मतलब स्पाइरल टाइप का शेप इसका आ जाएगा। वो कितने चक्कर बाद मतलब मतलब एक स्पाइरल टाइप का शेप आएगा। अच्छा तुम बोलोगे सर स्पाइरल टाइप का शेप क्यों आएगा? इस बात को और समझो, थोड़ा ध्यान से सुनना। इतनी बात तुम्हें समझ में आई गई, क्योंकि अगर वो सीधा चलता रहता तो ये एंगल बढ़ता बढ़ता बढ़ता, एंगल को बढ़ने नहीं देना था, उसके लिए ये भी झुकने लग गया। तुम समझ रहे हो, जैसे अभी ये यहाँ था, तो जैसे ये आगे आया तो एंगल बढ़ गया, तो एंगल को कम करने के लिए ये झुक गया, फिर ये आ गया एंगल बढ़ गया, ये और झुक गया, तो ये ऐसा झुकते जाएगा, झुकते जाएगा, झुकते जाएगा, झुकते जाएगा। और हर मोमेंट पे अगर इसकी स्पीड कांस्टेंट है, एंगल कांस्टेंट है, तो क्या ओ से अगर पूछा जाए कि भैया बताओ ए क्या तुम्हें हमेशा अप्रोच कर रहा है क्या, वो बोलेगा हाँ हाँ बिल्कुल यार, ए तो मुझे अप्रोच कर रहा है। तो अगर हम पूछें यहां पर कि वेलोसिटी ऑफ अप्रोच, ध्यान से सुनना पूरी बात, तो ए कहेगा जी साहब बिल्कुल एकदम सही बात है यार, मेरे तरफ आ रहा है ये हमेशा you cos theta, जब भी देखता हूं मुझे स्पीड you दिखती है, एंगल जो है थीटा दिखता है, तो ये you cos theta से आ रहा है, आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है सर, आ रहा है। अब अगर हमेशा वो तुम्हारी तरफ आ रहा है तो क्या हमेशा ये सेपरेशन कम होती रहेगी? जैसे तुम देख पा रहे हो यहां कम हो गई, अभी और कम हो गई, तो ये दोनों के बीच की दूरी हमेशा कम होती जा रही है। और अगर ऐसा लगातार होते जा रहा है तो क्या ये इससे टकरा नहीं जाएगा क्या? सिंपल सी बात है, तुम कह रहे हो यार ये बंदा जो है मेरी तरफ आया जा रहा है तो टकराएगा ही तुम्हारी तरफ। अगर तुम्हारे दोनों के बीच की दूरी कम होती जा रही है तो क्या करेगा वो, टक्कर भी खाएगा, लेकिन कैसी टक्कर खाएगा, घूमते हुए टकराएगा वो, ऐसा स्पाइरल में जाते हुए कुछ ऐसा वो टकराएगा। वो समझो बात को, कितना जाके कितने राउंड घुमा उससे मेरे को कोई लेना देना नहीं, लेकिन वो ऐसा स्पाइरल में जाके कुछ ऐसा टकरा जाएगा, फाइनली टकराएगा जरूर। तो अब किसी ने कहा साहब ये जो टकराएगा ना ये कितने टाइम में टकराएगा ये बताओ। अब तुम बोलोगे भैंस की टांग ये कैसे निकालेंगे, है ये कैसे निकालेंगे यार, दिमाग की दही हो गई हमारी, ये कैसे निकालेंगे हम कि ऐसे टकराएगा अगर वो तो कितने टाइम में टकराएगा, ये कैसे निकालेंगे? देखो कैसे निकालेंगे। हम क्या बोलेंगे यहां पर, हम यहां पर कहेंगे कि हम यहां पर कहेंगे कि जो दूरी थी इनके बीच की उसको मैंने माना, मान लीजिए कितना, इनिशियली are not थी, उस लेंथ को मैं कह देता हूं किसी मोमेंट पे वो लेंथ है एल, किसी मोमेंट पे वो लेंथ कितनी है एल, एल की इनिशियल वैल्यू है कितनी are not, और फाइनल वैल्यू कितनी है जीरो। तो मैंने कहा यार ये dl by D T जो है ना ये हमेशा आपका माइनस का you cos theta रहेगा। तुम बोलोगे सर क्यों? अरे मैंने कहा यार देखो भाई, तुमने बोला हाँ दिखाओ भाई, मैंने कहा यार ये लेंथ एल है क्या, तुम कहोगे हाँ, और ये you cos theta ही तो इस एल को कम कर रहा है, कम कर रहा है मतलब rate of change of L with respect to time is a negative value, और कौन कम कर रहा है उसको, you cos theta, तो that's why it is minus का you cos theta. अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ सर समझ गए। अब हम, अब आप बताओ क्या बोलोगे सर?
अब आप ये बोलोगे कि dl is equals to u cos theta into dt। हाँ मैं बोलूंगा, लेकिन इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि O जब भी देख रहा है A को, तो O से किसी ने पूछा कि यार O ये बता, उसने पूछा हाँ भाई पूछ, कि यार O ये बता ये A तेरे पास आ तो रहा है? वो बोलेगा हाँ बिल्कुल आ रहा है, बिल्कुल बेकरार है मुझसे मिलने को, आ रहा है। लेकिन हर dt टाइम में तुम्हारे और इसके बीच की दूरी कम हो रही होगी ना? ए बोल रहा है बिल्कुल कम हो रही, क्यों नहीं कम हो रही, हो रही है दूरी तो कम। तो वो जो दूरी कम हो रही है वो dt टाइम में कितनी दूरी कम हुई? ये रही साहब dl, इतना दूरी कम हो जाएगी हर dt टाइम में। अच्छा हर dt टाइम में इतनी दूरी कम हो रही है, हाँ, तो टोटल टाइम में वो जब टकरा जाएगा तो इंटीग्रेट कर लो साहब इसको, ये लो इंटीग्रेट कर लिया। तो t की वैल्यू जीरो पे दूरी थी कितनी, are not. T की वैल्यू किसी टाइम t पर वो टकरा गया तो दूरी कितनी हो गई, जीरो, दूरी नहीं बची। तो ये आ जाएगा वन का इंटीग्रेशन L और लिमिट आएगी कहां से कहां तक, are not से जीरो तक, और ये आ जाएगा माइनस का u cos theta, तो कांस्टेंट क्योंकि वो चेंज ही नहीं हो रहा, यहां दे रखा है तुम्हें ये चेंज नहीं होगा, और इंटीग्रेशन ऑफ dt आ जाएगा आपके पास t। तो यहां से आपके पास जो आंसर आएगा वो आ जाएगा कितना, R naught by u cos theta. अब ऐसा मत बोलना सर अरे डायरेक्ट कर दिया, डायरेक्ट कर दिया, डायरेक्ट नहीं किया भाई। एक बार जीरो डालोगे, एक बार are not डालोगे तो माइनस are not आ जाएगा, माइनस से माइनस कट गया, बस एक स्टेप खाई है मैंने, ये रिजल्ट आ जाएगा। इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। तो तुम खुद सोचो, तुम मान लो अगर मैं ऐसा बोलता हूं कि यार कोई बंदा तुमसे जो है दस मीटर की दूरी पे है और हर सेकंड में दूरी जो है वो दो मीटर कम हो जाती है, ध्यान से सुनना, तुमसे वो दस मीटर की दूरी पे, तुमने बोला ठीक है सर, और मैं कह रहा हूं कि हर सेकंड पे तुम दोनों के बीच की दूरी जो है ना दो मीटर से कम हो जाती है। अच्छा हर सेकंड दो मीटर कम हो जाती है तो एक सेकंड बाद आठ रह जाएगी, दूसरे सेकंड पे छह रह जाएगी, तीसरे सेकंड बाद जो है कितनी चार रह जाएगी, है ना भाई, वो कम होता जा रहा है, मतलब दस, दस था, फिर आठ, आठ से छह, छह से चार, चार से दो और दो से जीरो, तो कितने सेकंड में टकरा जाएगा? अगर दस मीटर की दूरी थी और हर सेकंड में दूरी दो मीटर से कम हो रही है तो पांच सेकंड में वो टकरा जाएगा, सिंपल सी बात है। तो वही मैंने कह दिया, दूरी अपॉन स्पीड, स्पीड मतलब कौन सी, वेलोसिटी ऑफ अप्रोच। तो इस तरीके से आप बड़े आसानी से टाइम निकाल सकते हो। तो आइए बढ़ते हैं एक सवाल पे। ओके, अगेन बहुत ही फेमस सवाल, बहुत ही अपने आ, क्या बोलेंगे, अपने जमाने का एकदम पिटा हुआ सवाल। पिटा हुआ मतलब इसलिए क्योंकि इस सवाल को जो है मतलब आप एनसीईआरटी में भी देख लेंगे, इस सवाल को आप किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में अगर आप पढ़ रहे होंगे, जेई की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, तो वहां पे आपको ये सवाल बिल्कुल आपका दिल धड़काने के लिए, आपका मन मचना, मचलाने के लिए मिल जाएगा, है ना। बड़ा प्यारा सवाल है, इसको समझते हैं थोड़ा क्या कह रहा है।
पहली बार जब बच्चा पढ़ता है तो अक्सर इसको गलत समझ जाता है, है ना। अच्छा, इसमें एक और चीज यार, एक चीज और बताता हूं तुमको, मैं कोई चीज बताता हूं ना तो तुम उसके अंदर और चीजें ढूंढा करो कि ये हो जाता तो क्या होता। जैसे तुमको है ना, मैं घर पे करने के लिए एक चीज देता हूँ, वैसे क्या घर पे करने के लिए क्या यार, वो मैं थोड़ी देर बाद तो ये बता ही दूंगा। तुम मुझको क्या ये बता सकते हो कि डिस्टेंस कितनी चली होगी इसने? सर क्या बात कर रहे हो यार, ये डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, डिस्टेंस कैसे चली होगी? डिस्प्लेसमेंट पूछते तो हम बता देते सर खटाक से, R naught is the displacement. Distance कहां पूछने लग गए सर आप? चलो एक हिंट देता हूं, डिस्टेंस अगर स्पीड कांस्टेंट हो तो डिस्टेंस, स्पीड और टाइम में क्या रिलेशन है, और तुम्हारी स्पीड कांस्टेंट है, तुम्हारी स्पीड कांस्टेंट है भाई साहब। तो बढ़ते हैं आगे, ठीक है, तब तक तुम सोचना इस पे, और अभी हम बढ़ते हैं आगे। इसका जवाब अभी थोड़ी देर बाद तुम्हें मिल ही जाएगा। तो यहाँ पे यह है हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल, क्योंकि उसकी बात कर रहा है। तो ये है हमारा प्यारा प्यारा इक्विलेटरल ट्रायंगल, और इसमें क्या कहा है, तीन, तीन पार्टिकल दे रखे, A B C are situated at the vertices of an equilateral triangle. लो जी साहब, ले लिए हमने तीन पार्टिकल। कौन कौन? और जी पहले का नाम है ए, दूसरे का नाम है बी, और तीसरे का नाम हैगा सी। अच्छा जी, at t equals to zero, side जो है, साइड जो दे रखी हैगी किसकी, ट्रायंगल की, वो, वो जी दे रखी है कितनी, वो दे रखी है ए, और ये है इक्विलेटरल ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल। अच्छा, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल अपने को दे रखा है, तो ये जो लेटरल ट्रायंगल है इसके अंदर क्या होता है अपने को पता है, सारे एंगल 60 होते हैं, है ना। चलो अब ये कह रहा है each of the particle moves with constant speed v, सारे के सारे v speed से चलते हैं। बहुत बढ़िया भाई साहब। A always has its velocity along AB, B always has its velocity along, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इसको थोड़ा मैं चेंज करता हूं, यहां पर थोड़ा सा मामला नहीं तुम कंफ्यूज हो जाओगे क्योंकि लैंग्वेज जिस तरीके से लिखी है उस तरीके से नहीं होनी चाहिए थी, तो इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं, है ना। लैंग्वेज जिस तरीके से लिखी हुई है, खैर उसका मतलब वही है, लेकिन तुम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाओगे, तो इसे थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज कर देते हैं। तो A always has its velocity along B, मैं बोल देता हूं टुवर्ड्स बी, अलोंग बी नहीं, इसको टुवर्ड्स कर देते हैं यार। तुम कहोगे सर क्या है यार, पहले करवा कर ले, कर लिया करो ना ये सब चीजें, बाद में करते हो आप भी, आलसी आलसी हो सर आप, आलसी एक नंबर के। तो हाँ सुनो अभी, मतलब मुझे अभी लगा शायद तुम कंफ्यूज जाओगे। तो A always has its velocity towards, A की वेलोसिटी हमेशा B की तरफ, towards B, B towards C, and similarly C has velocity towards A. At what time will the particle meet? अब कई बच्चे क्या सोचते हैं, वो ये सोचते हैं यहां पर इस सवाल को पढ़ के कि अच्छा ए जो है इस तरफ आ रहा है, बी जो है वो इस तरफ जा रहा है, सी जो है वो इस तरफ जा रहा है, तो सर ये तो कभी मीट क्यों करेंगे, ये ऐसा आगे जाएगा तो ये जितना चलेगा ये भी उतना चलेगा, तो ऐसे तो ये कभी मीट ही नहीं कर पाएंगे। मतलब ये थोड़ा यहां आया, ये थोड़ा यहां आया, ये थोड़ा यहां आया, फिर ये यहां आया, ये यहां आया, ये यहां आया, फिर <coughs> जैसे ये यहां आ जाएगा, ये यहां आ जाएगा और ये यहां आ जाएगा, सर ये तो मीट ही नहीं कर पाएंगे यार, कांस्टेंट स्पीड से चल रहे हैं। तो भाई जैसा आप इसको देख रहे हो वैसा ये एक्चुअली है नहीं। ये ऐसा नहीं कह रहा है कि अभी सी की तरफ, हमेशा वो सी की तरफ जा रहा है। कौन? बी। ए का सीधा सीधा काम है बी के पास पहुंचना। ए अपनी वेलोसिटी को हमेशा बी की तरफ रखेगा, बी हमेशा अपनी वेलोसिटी को सी की तरफ रखेगा और सी हमेशा अपनी वेलोसिटी को ए की तरफ रखेगा। नहीं समझा सर, नहीं समझा रहा है, समझाएगा तुम्हारा भाई, टेंशन मत लो, पक्की बात है। अरे हाँ भाई हाँ, समझाओ तो फिर। मैंने कहा बी जो है थोड़ा सा चला चिन्ना सा यहां पर, कितना चला, चिन्ना सा चला यहां, आगे बढ़ गया, दिख रहा होगा पॉइंट। लाल कलर ले लूं, लाल कलर अगर तुम्हें और सही से दिखता हो तो। बोले सर लाल तो दिखता ही नहीं है, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं भाई। तो बी कहां पहुंच गया, बी पहुंच गया यहां, सी थोड़ा सा आगे पहुंचा है, बहुत थोड़ा सा है भाई, जितना छोटा तुम सोच सकते हो उतना छोटा। और सी भी उतने टाइम, ए भी उतने टाइम में थोड़ा सा आगे पहुंच गया। अब मैंने तुमसे कहा मेरे भाई, तुमने कहा अरे हाँ हाँ भाई बोलिए बोलिए, मैंने कहा यार जरा बताना अब बी ये पोजीशन पे, सी ये पे, ए इस पे है क्या? हाँ। तो अब ए का काम क्या है? तो तुम कहोगे सर ए का काम है ना बी की तरफ जाना है, तो ए इस बार इस तरफ जा रहा होगा। आई क्या बात समझ में? ऐसे ही बी जो है वो इस बार ऐसा जा रहा होगा। बी, बी देखेगा अरे अरे सी ने अपनी पोजीशन चेंज कर ली, तो वो भी अपनी डायरेक्शन को चेंज कर लेगा। और सी जो है वो देखेगा अरे ए यहां आ गया, तो सी का काम है ए की तरफ जाना। आई क्या बात समझ में? हाँ सर आ तो रही है, चलो तो और समझो फिर। तो फिर इस बात को समझना, अब क्या होगा कि ये ए भी थोड़ा सा आगे आ जाएगा इस वाले नए ट्राइंगल पे, बी अब इस नए ट्राइंगल के अलोंग चल रहा है, सी इस नए ट्राइंगल के अलोंग चल रहा है। तो तुमको क्या दिखेगा? तुमको फिर दिखेगा यहां पर कि ये ए जो है अभी बी की तरफ आ रहा है, फिर ये बी अभी सी की तरफ जा रहा है, और सी अभी जो है ए की तरफ जा रहा है। दिख रही है ये बात? हाँ सर दिख रही है। अच्छा फिर उसके बाद क्या होगा? कुछ नहीं सर, उसके बाद हमें जो लगता है वो यही होगा कि अब ये ए आए तो ये थोड़ा सा इस ट्राइंगल पे आगे चलेगा, ये थोड़ा सा इस ट्राइंगल पे यहाँ आगे चलेगा, ये थोड़ा यहाँ आगे चलेगा, ये थोड़ा यहाँ आगे चलेगा। तो अभी क्या होने वाला है? अभी ये होने वाला है कि सर ये जो है वो इसको अप्रोच करेगा, ये जो है वो इसको अप्रोच करेगा, ये जो है वो इसको अप्रोच करेगा। तो क्या तुम्हें दिखता जा रहा है कि ये ट्रायंगल छोटा होते जा रहा है लेकिन है हमेशा इक्विलेटरल? तो ऐसे करते करते तुम जब बनाने लगोगे ना मेरे भाई, तो तुमको समझ में आएंगी बातें और तुम फिर कहोगे कि okay now I got the point what is happening actually here and why they are meeting with each other. So much English, ठीक है। तो ऐसा हो रहा होगा यहां पे कुछ ऐसा ऐसा, इस तरीके से वो ट्रायंगल छोटे होते जाएंगे। और फाइनली अगर तुम देखोगे तो अब इनके पाथ की अगर बात की जाए ना, पाथ की, तो ये ए जो है वो ऐसा घूमता हुआ यहां आ जाएगा, ये बी जो है वो ऐसा घूमता हुआ यहां आ जाएगा, और सी भी जो है वो ऐसा घूमता हुआ यहां आ जाएगा, और एक कहां टकराएंगे, कहीं यहां, और जो पॉइंट होगा सेंट्रोइड। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? टाइम कितना हो गया? एक घंटा, ये भगवान। तो एकदम सेंट्रोइड पे आके वो टकराएंगे, वो ट्रायंगल घूमता जाएगा और वो छोटे होते जाएंगे। तो अब कहानी यह है कि भैया बताओ at what time will the particle meet each other, कितने टाइम बाद वो एक दूसरे से टकरा रहे होंगे, ठीक है। तो एक तो है इसको देखना ओ पॉइंट के रेस्पेक्ट में। ओ पॉइंट पे तुम बैठ गए, तुमने बोला कि भैया मैं तो ओ पे बैठ गया। अब मैंने तुमसे कहा बताओ किसी भी मोमेंट पे तीनों पार्टिकल क्या हमेशा इक्विलेटरल ट्रायंगल पे लाई करते? तुमने बोला हाँ हाँ सर, ट्रायंगल तो इक्विलेटरल ही रहता है, बस वो छोटा होते जा रहा है, लेकिन है तो इक्विलेटरल ना। हाँ, और ओ कौन है? तुम बोलोगे अरे हम तो सेंट्रॉइड है, हमारे रेस्पेक्ट में तो देखो हमको हमेशा वो इक्विलेटरल ट्रायंगल पे दिख रहे हैं। कौन? तीनों। अच्छा, तो कितनी देर में टकराएगा ये देखें, बिल्कुल देखें। अच्छा अब ये ना ऐसा स्पाइरल पाथ भी बन सकता था बहुत ज्यादा वाला, मैंने थोड़ा सा सिंपल बना दिया है ना। क्या पता तुम बोलो सर आपको ऐसे पता लगा कि पहली बार में क्या पता ट्रायंगल और घूमते हैं ऐसे, समझ रहे हो? ट्रायंगल छोटा भी होता जा रहा है, घूमता भी जा रहा है, तो तीन चार चक्कर खा जाते हैं, समझ रहे हो ना बात को? लेकिन वो ऐसा टकरा जाएगा, ठीक है। हाँ हाँ सर ठीक है, ठीक है सर। <coughs> अब सुनो बात, अब मैं यहां कहता हूं कि मुझे इसको देखना है, इसको समझना है, तो मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि यहां पर मैं बात करता हूं विथ रेस्पेक्ट टू ओ। ध्यान से सुनना पूरी बात। मैंने बात करी किसके रेस्पेक्ट में, विथ रेस्पेक्ट टू ओ।
अब विथ रेस्पेक्ट टू ओ जब आप देखोगे तो उस मोमेंट पे कोई भी एक उठा लो तो आपको ये जो है कौन, बी, क्या ये यू वेलोसिटी से चलता हुआ नहीं लग रहा अभी स्पीड से? हाँ सर लग रहा है। अच्छा, और क्या ये एंगल आपको 30 नहीं दिख रहा? हाँ सर दिख रहा है। और क्या ऐसा हमेशा हो रहा है क्या? सर हमेशा का पता नहीं, तो देख लो। अच्छा सर आपने कहा था कि हर पार्टिकल इक्विलेटरल ट्रायंगल पे है, और आप जानते हो कि अगर आगे चलकर भी ये इक्विलेटरल ट्रायंगल पे ही रहता है तो आपको ये पता होना चाहिए कि वो सेंट्रोइड से किसी भी वर्टेक्स को जोड़ोगे तो साइड और उस लाइन के बीच का एंगल 30 डिग्री ही होगा। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि इस ओ पॉइंट के लिए B is always moving with a speed u and speed तो यू दे रखी थी एंड एंगल इज 30, क्योंकि अगर वो ट्रायंगल ऐसा इक्विलेटरल ऐसा घूम भी चुका है, छोटा भी हो चुका है, तो अभी भी बी तो ऐसा जा रहा है, तो ये एंगल तो 30 ही आएगा। ट्रायंगल घूम के और छोटा हो चुका है, मान लो कुछ ऐसा, तो अभी भी आप समझे कि बी ऐसा जा रहा है तो यह एंगल तो 30 ही आएगा। तो आपको यह बात समझ में आनी चाहिए कि ये जो केस है it is exactly similar to this case, जिसमें स्पीड चेंज नहीं हो रही, एंगल चेंज नहीं हो रहा, तो फिर कुछ करना ही नहीं है मेरे भाई। हमको बस ये वाली वेलोसिटी ऑफ अप्रोच ढूंढ लेनी है जो है u cos 30, और ये वाला लेंथ ढूंढ लेना है जो उसको अभी मैं बोल देता हूं एल। तो टाइम ऑफ Collision जो आ जाएगा वो आ जाएगा एल अपॉन, याद है दूरी तुम्हारी थी 10 और हर, अ, सेकंड 2 मीटर से कम हो रही है, तो दूरी तुम्हारी है एल और हर सेकंड इतने से सेपरेशन कम हो रही है, तो ये हो गया तुम्हारा आंसर। क्या आंसर? सर ये एल तो बता दो कैसे निकलेगा। अरे निकाल लेते हैं, देखो अभी एल क्या था, इनिशियल डिस्टेंस, तो ये पूरा ए था क्या? हाँ, तो ये कितना होगा सर? ये ए बाई टू होगा। क्यों भाई? इक्विलेटरल ट्रायंगल है, एल्टीट्यूड डालोगे एंगल बाइसेक्टर, अच्छा तो ये 90 डिग्री होगा, हाँ ए बाई टू है। ये कितना है? ये 30 है, तो ये ओ सी, तो जरा बताना ओ सी कितना आएगा? ओ सी बोलो, ओ बी बोलो, ओ ए बोलो। सर ये हाइपोटेनियस है और ये है बेस, तो ये आ जाएगा base upon cos 30, base upon cos 30 मतलब ए बाय रूट थ्री। पक्की बात? अरे सर एकदम पक्की। तो लिखो बस यहां पे a by root three upon u root three by two, तो आंसर आ जाएगा अपने पास two a by three u. इधर से इस तरीके से बड़े आसानी के साथ आप लिख सकते हैं टाइम। सर और कोई तरीका है? हाँ हाँ बिल्कुल और भी तरीके हैं, उसमें कौन सी नई चीज। तुमको क्या बोला गया है अभी कि वो हमेशा कैसे रहते हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल पे रहते हैं। हाँ हाँ सर बोला तो गया। तो चलो यार इस बार कोशिश करते हैं हम ऐसा देखने की कि ए देख रहा है बी को या बी देख रहा है ए को।
तो ये था अपना कौन, बी। कौन था? ये था बी। और ये किसको देख रहा है? ये देख रहा है ए को, है ना। तो बी की वेलोसिटी हम जानते हैं, बी की वेलोसिटी u है इस डायरेक्शन में, ए की वेलोसिटी इस डायरेक्शन में u है। तो हम क्या करेंगे, हम यहां पर ये 60, तो वही <coughs> वेलोसिटी ऑफ अप्रोच ढूंढना है मुझे। तो इस बात को समझना आप कि यहां ये हमेशा आपको ऐसा दिखेगा कि with respect to B, B क्या करेगा, बी अपने कंपोनेंट को इधर ऐड करवाएगा। कौन सा वाला? ये u cos theta. With respect to B, B अपने इस u cos theta को अपोजिट ऐड करवाएगा जो कि है u by two, और इस u sin theta को इस डायरेक्शन में ऐड करवाएगा। तुम कहोगे सर नहीं समझ आया, मैं समझाता हूं। U cos theta इस तरफ तो अपोजिट ऐड करवा दिया, u sin theta इस तरफ तो उसके अपोजिट ऐड करवा दिया। अभी समझ में आया? हाँ सर थोड़ा थोड़ा है। तो ये जो है u sin theta आ गया। अब मुझे बताओ अप्रोच करने के लिए कौन सा कंपोनेंट इज रेस्पॉन्सिबल? तुम बोलोगे सर ये दोनों। कितना आ गया सर? ये आ गया थ्री you by two. पक्की बात? हाँ सर। और ये डिस्टेंस कितनी है? ये डिस्टेंस सर आपने दी हुई है सवाल में ए। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि बी को ये हमेशा थ्री you by two से आते हुए दिखेगा? हाँ, क्योंकि ये हमेशा इक्विलेटरल ट्रायंगल पे लाई कर रहे हैं, सेम यही केस बनेगा। तो इसका मतलब वेलोसिटी ऑफ अप्रोच हो गई कितनी? Three U by two B के according. With respect to B, A is having a velocity of approach of three U by two, और कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है वो ए, तो A upon three U by two, तो answer is two A by three U, जो आपका इधर से भी निकला था। टू फोर्थ टर्म है और रूट थ्री रूट थ्री बन जाएगा थ्री, तो two A by three U इधर से भी ऐसे निकल जाएगा। अब ये सवाल जो है ना, ऐसे सवाल तुम्हें अब जो है, आ, किसमें, स्क्वायर में दिख जाएंगे, हेक्सागन में दिख जाएंगे कि भाई अभी एक स्क्वायर है, अभी तुम्हें कहे कि अब वो स्क्वायर पे ऐसा मूव कर रहा है, ये ऐसा मूव कर रहा है और ये ऐसा मूव कर रहा है। इन चारों पार्टिकल का काम क्या है? इन चारों पार्टिकल का काम है एक तरह एक दूसरे की तरफ मूव करना हमेशा। तो वो स्क्वायर छोटा होता जाएगा, कुछ नहीं करना। जो डायगोनल का इंटरसेक्शन पॉइंट है उसके अलोंग कंपोनेंट लो, ये वाली डिस्टेंस निकालो, तो ये कंपोनेंट अपॉन ये डिस्टेंस। कैसे मैं बताता हूं, जैसे इस वाले सवाल में अगर वही सेम सवाल को रिपीट कर दिया जाए स्क्वायर के लिए, तो तुम क्या बोलोगे, u cos 45 और ये डिस्टेंस, तो ये कितना है रूट टू है, तो इसका आधा ए बाई रूट टू। अब ऐसा मत बोलना सर इतना जल्दी जल्दी कैसे कर रहे हो मेरे भाई, ये ए ये ए, तो ये रूट टू ए नहीं हुआ क्या? हाँ सर हुआ। और root two A by two कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, नहीं आया सर। यार एक चीज और बताता हूँ, कई बार अगर मैं कुछ चीज बोलता हूं तो उसको एक बार चेक कर लिया करो खुद से भी, हो सकता है मैं गलत बोल रहा हूं, मतलब मैंने कुछ कैलकुलेशन एरर कर दी हो।
या फिर आपको खुद से वो समझ में आ ही जाएगा कि हो क्या रहा है। तो रूट टू ए का आधा, तो इसको रूट टू रूट टू लिख सकता हूं, तो ए बाई रूट टू आ गया। तो ये डिस्टेंस कितनी है, ए बाई रूट टू, और कितने से ये अप्रोच कर रहा है, ये एंगल आ रहा है 45, तो you cos 45, तो टाइम आ जाएगा यहां पर Collision का कितना, time of collision is a by root two distance upon u cos 45, A by U. Even ये हेक्सागन के लिए भी बोला जा सकता है कि हेक्सागन तुम्हें दे दे, कैसा भी केस दे दिया गया हो, बस ध्यान ये रखना कि वो सेंट्रोइड जो आएगा इनका उसके अलोंग कंपोनेंट और वो डिस्टेंस। बात खत्म। उम्मीद है ये चीज समझ में आई होगी। आइए आते हैं एक और सवाल की ओर, फिर कुछ और क्वेश्चंस भी करेंगे हम। आ, ये सवाल काफी अच्छा है, पता नहीं तुम लोगों को समझ में आएगा कि नहीं आएगा, इसको देखते हैं। Again this is a problem of I E Irodov, तो इरोडोव का सवाल है ये, है ना। 1 घंटा 8 मिनट हुए, देखते हैं क्या दिया गया यहाँ। A moves with constant velocity along U. A जो है वो, ये इरोडोव में शायद कैट और डॉग करके दे रखा है प्रॉब्लम, कुत्ता बिल्ली वाला सवाल। उसमें ऐसा बोला है कि एक बिल्ली है जो you speed से भागती है इस direction along the X axis, और फिर एक कुत्ता है जो उस बिल्ली की तरफ, भाई कुत्ते का काम क्या है, बिल्ली को भगाना, तो बिल्ली की तरफ भागता है, है ना। तो अभी बिल्ली उसको यहां दिख रही है तो यहां भागेगा, जैसे बिल्ली इधर जाएगी तो वो बिल्ली की तरफ भागेगा। मतलब कुछ कहानी पहले जैसी है कि बी का काम क्या है, बी का काम है हमेशा ए की तरफ भागना, ए की तरफ भागना। मतलब ए थोड़ा आगे जाएगा तो बी अपने डायरेक्शन को चेंज करते जाएगा, ए की तरफ उसको अपनी वेलोसिटी रखनी है। तो B always has velocity towards A. After, अबे ये क्या हुआ, after how much time B will meet A if B moves with constant speed V. अच्छा, तो ये बोल रहा है कि ये तो कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है, वेलोसिटी मतलब डायरेक्शन भी चेंज नहीं कर रहा है। देखो बातें बड़े ध्यान से पढ़नी होती हैं, वेलोसिटी मतलब डायरेक्शन भी चेंज नहीं हो रही, और कांस्टेंट स्पीड मतलब इसकी डायरेक्शन चेंज हो सकती है। तो ये भी कांस्टेंट स्पीड से चल रहा है, ये कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है। अब आपसे पूछा है कि बताओ कितने टाइम बाद वो उसको पकड़ लेगा, कितने टाइम बाद वो उसको पकड़ लेगा। चलिए बताते हैं। यहां अगर मैं देखता हूं तो मैं बात करूंगा किसी जनरल <coughs> मोमेंट की। मैंने कहा ए जो है वो चलता चलता मान लीजिए यहां आ गया, ए चलते चलते कहां आ गया, यहां आ गया। तो ये जो बी होगा, ये मान लीजिए इसका पाथ कुछ ऐसा ही है, अभी एक बार इसको मैं रब करता हूं। बी का <laughs> काम क्या है, ए की तरफ भागना। तो ए जैसे आगे आएगा वो टिल्ट होगा, ए और आगे आएगा वो और टिल्ट होगा, तो ए की तरफ जाएगा वो। तो बी का जो आपको पाथ है वो कुछ ऐसा दिखेगा। और यहां समझने वाली बात ये है, इसको थोड़ा पतला पाथ बनाते हैं यार, तो बी का जो पाथ दिखेगा आपको वो कुछ ऐसा दिखेगा, है ना, मतलब कहीं जाके वो मीट करेगा जरूर। मान लो यहां पकड़ लिया उसने उसको, बन ही नहीं रहा है यार बात, ये क्या हो रहा, कहीं यहां जाके मान लो उसने उसको पकड़ लिया। तो अब इस बात को समझना, जब बी कहां है, बी मान लो अभी यहां आ गया चलते चलते, तो <clears throat> ए की पोजीशन कहां होगी, यहां से टेंजेंट ड्रॉ कर दो, ये मैंने टेंजेंट ड्रॉ कर दिया, तो ए जो है वो साफ साफ आप कह सकते हैं कि ए जो है वो अभी यहां होगा, हाँ के ना। तो अगर मैं यहां कहता हूं कि बी की वेलोसिटी v रहती, स्पीड जो है वो v रहती है हमेशा, <coughs> तो यहां से सबसे पहली चीज जो आपको समझनी है वो ये कि ये एंगल को अगर मैं कहता हूं मान लो थीटा, देखो ध्यान से सुनना, इस वाले एंगल को मैं कहता हूं क्या, थीटा। तो इस u के, इस a के भी कंपोनेंट्स हैं, एक इधर u और एक इधर u cos theta. तो सबसे पहले मैं कोशिश करूंगा वेलोसिटी ऑफ Approach की बात लिखने की। तो मान लो उनके बीच की सेपरेशन किसी मोमेंट पे है L, तो सेपरेशन या वेलोसिटी ऑफ Approach, तो dl by dt कितना आएगा, dl by dt यहां से अगर आप देखेंगे तो ध्यान देना, A अगर देखता है किसको, B को, तो वो उसको अप्रोच करता दिखा, तो वेलोसिटी ऑफ Approach कितनी दिखेगी उसको, v minus u cos theta, ये अपनी वेलोसिटी माइनस कर देगा। तो वेलोसिटी ऑफ Approach जो आएगी वो आएगी कितनी, v minus u cos theta. तो मैं इधर माइनस का लिखता हूं v minus u cos theta. कई जने बोलेंगे सर नहीं आया समझ में, बस मैं समझाता हूं। तुम्हें क्या निकालना है, <clears throat> A के हिसाब से रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ Approach, तो ये आ जाएगा u sin theta और ये आ जाएगा u cos theta. तो A जब देखेगा तो अपने इस u cos theta को अपोजिट डायरेक्शन में ऐड करवाएगा, तो ये अप्रोच कर रहा है v और माइनस u cos theta, तो v minus u cos theta. Sir लेकिन नेगेटिव क्यों लिखा, क्योंकि ये अप्रोच कर रहा है तो L टाइम के साथ कम हो रहा होगा, इसलिए नेगेटिव। तो यहां से आपके पास एक इक्वेशन आ जाएगी, dl की जो इक्वेशन आएगी वो आ जाएगी माइनस का v dt प्लस का u cos theta into ये dt, है ना। ये बात अपने को यहां से क्लियर है। अब अगर मैं यहां पर इंटीग्रेट करता हूं तो t इक्वल्स टू जीरो पे, t इक्वल्स टू जीरो पे सेपरेशन कितनी थी, L। किसी टाइम t पे सेपरेशन मान लो जीरो हो गई, तो आपके पास कुछ ये इक्वेशन आपको यहां से बनते हुए दिखेगी, दिखेगी बिल्कुल जी बिल्कुल, ये इक्वेशन हमको यहां से बनते हुए दिखेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। अच्छा, अब इसको जब मैं इंटीग्रेट करता हूं तो ये आ जाएगा L और ये आ जाएगा यहां से L और ये जीरो। देखो मैं वही वेलोसिटी ऑफ Approach लेते हुए चल रहा हूं, वही कंसेप्ट लगा रहा हूं, इंटीग्रेट कर रहा हूं। इस बार थीटा जो है अपना वो वेरिएबल है, वो चेंज हो रहा है, इसलिए यहां पर मैं डायरेक्ट u cos theta को बाहर नहीं ले सकता, लेकिन माइनस v को मैं बाहर ले सकता हूं। इंटीग्रेशन ऑफ, uh, वन वो आ जाएगा t, लिमिट आ जाएगी जीरो से t और ये प्लस, तो आपका u बाहर आ जाएगा, लेकिन दिक्कत अभी कौन करेगा, दिक्कत है cos theta dt। अब अगर ये थीटा का फंक्शन मुझे as a function of time पता होता तो मैं इंटीग्रेट कर देता। समझना इस बात को, मैंने पहले वेलोसिटी ऑफ Approach लिखी और फिर उसको इंटीग्रेट किया जो मैंने पहले समझाया था, लेकिन इस बार थीटा वेरिएबल है तो ये मुझे दिक्कत नहीं कर रहा है, इवन ये भी मुझे दिक्कत नहीं कर रहा है। दिक्कत हमें जो कर रहा है वो है सिर्फ और सिर्फ ये पार्ट। अब इसको कैसे सॉल्व करें यार, इसको कैसे सॉल्व करें, ये समझने वाली बात है। चलो देखते हैं। तो अगर मैं तुमसे पूछूं कि मान लो ये कहीं यहां आके दोनों मीट कर गए, किस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे आके दोनों मीट कर गए। देखो थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ेगा इस सवाल। तो क्या ए जब यहां पहुंच चुका है तो बी भी यहां पहुंच चुका है क्या? हां, क्योंकि उसने पकड़ लिया है। तो ए एक्स डायरेक्शन में जितना चला, बी भी एक्स डायरेक्शन में उतना ही चला है क्या? हाँ सर, दोनों का जब इनिश-, दोनों का फाइनल पॉइंट सेम है और इनिशियली एक्स कोऑर्डिनेट दोनों का जीरो था, तो साफ बात है दोनों सेम डिस्टेंस चल, सेम डिस्प्लेसमेंट चले हैं एक्स डायरेक्शन में। तो मैं यहां से ये बात बोल सकता हूं क्या कि displacement of A in X direction and displacement of B in X direction is same. हाँ के ना? इसका ए के लिए जो डिस्प्लेसमेंट आएगा वो कितना आ जाएगा, इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट है तो मान लो टी टाइम लगा तो u इंटू टी, तो ये आ जाएगा आपके पास u इंटू टी, ए का डिस्प्लेसमेंट। लेकिन बी, तो बी के डिस्प्लेसमेंट को देखने के लिए तो मुझे बी की वेलोसिटी चाहिए होगी, कौन से डायरेक्शन की, उसी डायरेक्शन की जिसको मैंने कहा एक्स। तो ये थीटा, तो ये भी थीटा, तो ये कितना आ गया v cos theta. भाई बी का मुझे एक्स डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट के बारे में जानकारी चाहिए तो उसका जानकारी मुझे एक्स कंपोनेंट से ही तो पता लगेगी। तो मैंने कहा यार टोटल डिस्प्लेसमेंट चाहिए ना तो मुझे इंटीग्रेट करना पड़ेगा, क्योंकि बी जो है वो थोड़ा सा चला होगा कितने स्पीड से, v cos theta t से। तुम बोलोगे अरे अरे नहीं समझ आया, मैं बताता हूँ। क्या इसका कंपोनेंट v cos theta है इधर? हाँ सर है। तो ये x कंपोनेंट है तो इसको मैं dx by dt लिख दूं क्या? हाँ सर लिख दो। तो dx की वैल्यू क्या आएगी? dx की वैल्यू आएगी v cos theta into dt, मतलब हर dt टाइम में वो dx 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 चला है, तो टोटल कितना चला होगा? इंटीग्रेशन। तो वही तो मैं कह रहा हूं कि dt टाइम में कितना चला रहा है, कहां से कहां जा रहा हूं मैं, dt टाइम में वो इतना चला, तो इसी को क्या कर दो, इंटीग्रेट कर दो, मतलब integration of v cos theta t from zero to t। अब बताओ v तो कांस्टेंट है, बाहर लिया जा सकता है, लेकिन cos थीटा का कुछ नहीं हो सकता, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है मुझे, मेरा काम हो चुका है। तो यहां से ये आ जाएगा ut by v, जिसकी वैल्यू आ रही है इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से t cos theta. ये आ गई अपनी दूसरी इक्वेशन। इस पूरे की वैल्यू आ रही है ut by v, तो यहां मैं क्या डाल दूंगा, यहां मैं डाल दूंगा ut by v। तो हमारे पास जो इक्वेशन आ रही है बाय यूजिंग वन एंड टू, तो ये मेरे पास कितना था, ये था माइनस का L, ये था माइनस का वीटी, तो माइनस का L माइनस का वीटी और प्लस का u into that this thing, तो ये आ जाएगा u square by v, u square by v। और अब हम क्या करेंगे, अब हम जो भी सॉल्व करना है वो सॉल्व कर लो। तो ये आ जाएगा अपने पास t, ये आ जाएगा, ये माइनस को है ना मैं इस तरफ ले जाता हूं तो ये तो प्लस हो जाएगा, और ये प्लस का हो, देखो इस माइनस को मैं इधर ले गया तो ये प्लस का हो गया और ये माइनस का हो गया, और अब मैं इधर लूंगा तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा वी स्क्वायर माइनस का u square into t upon v। तो जो टाइम लगेगा वो आ जाएगा L V upon v square minus u square, खत्म। इतने टाइम में वो उसको क्या कर लेगा, अप्रोच कर लेगा। अब सुनो इसमें और क्या कहा गया है, what will be the distance travelled by A and B. तो ए कितना चला वो तुम बता सकते हो, u into T, T तुमने निकाल लिया, तो टी को यू से मल्टीप्लाई कर दो, ए की डिस्टेंस आ जाएगी। लेकिन बी, सर तो बी तो कर्व्ड पाथ पे चला है, क्या दिक्कत है भाई, बी की स्पीड कांस्टेंट है और स्पीड अगर कांस्टेंट होती है तो distance is speed into time. तो बी जो डिस्टेंस चलेगा, ये ध्यान रखना, distance travelled by B is speed into time, खत्म। तो ये जो था ना टाइम, इसको मल्टीप्लाई कर दो किससे, वी से, तो v square L upon v square minus u square, ये अपना आंसर हो जाएगा। उम्मीद है ये सवाल पसंद आया होगा। तो अब हम बात कर रहे हैं कुछ मिसलेनियस प्रॉब्लम्स की, और बाकी फिर हमारे लेक्चर को हम खत्म करेंगे आज, अभी के अभी। तीन क्वेश्चंस हैं, टाइम हमारे पास है, फटाफट से बात करते हैं कुछ मिसलेनियस प्रॉब्लम्स। तो ये अपना आईआईटी जेईई शायद 2014 का सवाल है, ये जेईई में पूछा गया।
बहुत ही बकवास सवाल है, लेकिन एक छोटा सा कंसेप्ट है अक्सर जिसमें, मतलब बकवास सवाल नहीं बोलेंगे इसको क्योंकि इसमें लोगों को काफी फंसाया, लोगों का टाइम बड़ा बर्बाद किया इस सवाल ने। कैसे वो मैं बताता हूँ पेपर के दौरान। अगर तुम्हें याद हो तो मैंने जब एक बात बताई थी तुम्हें, ये वाले क्वेश्चंस कराते वक्त एक क्वेश्चन तुमको करवाया था मैंने कि उसको ऊपर से नीचे फेंक दिया, इसको नीचे से ऊपर फेंक दिया, टाइम ऑफ Collision बताओ। तो हमने देखा था अच्छा दोनों की एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, सेम है, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन इज जीरो। तो एक के रेस्पेक्ट में दूसरे का रिलेटिव वेलोसिटी निकाला तो डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी करके काम हो गया। लेकिन मैंने तुम्हें एक बात और बताई थी कि यार कभी क्या हो सकता है ना, ऐसा भी हो सकता है कि वो ऊपर से आ रहा है और ये नीचे से ऐसे आ रहा है, लेकिन इसके नीचे आने से पहले ही ये जमीन पे गिर जाए। इसको आपने थोड़ा सा ही उछाला और ये जमीन पे गिर जाए। तो आपने जो सॉल्व किया है, याद है वो, ध्यान से सुनना मेरी बात। जैसे मैंने कहा इसको मैंने फेंका कितने से, 40 से नीचे, और इसको मैंने फेंका मान लो 20 से ऊपर, तो रिलेटिव वेलोसिटी कितनी आ गई, 60 आ गई नीचे। अब मैं कहता हूं कि भाई ये जो है 120 मीटर था, है ना, तो 120 मीटर था, तो मैंने कहा कि यार ये जो है जब इससे टकराएगा तो कितने टाइम में टकराएगा, तो ये बोलेगा कि यार वो 60 से नीचे आ रहा है और रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो है, 120 की डिस्टेंस है, तो 120 बाय 60 दो सेकंड में टकरा जाएगा। लेकिन कई बार ऐसा हो सकता है, शायद इस केस में भी हो सकता है, वो मैंने चेक नहीं किया, कई बार ऐसा हो सकता है कि ये दो सेकंड से पहले ही नीचे गिर जाए, है ना, इस केस में तो खैर ये नहीं गिर रहा। कई बार ऐसा हो सकता है कि वो दो सेकंड से पहले ही नीचे गिर जाए, और अगर वो दो सेकंड से पहले नीचे गिर जाएगा तो इसका मतलब देखो तुमने क्या सॉल्व किया, तुमने ये मान के सॉल्व किया कि throughout the motion the acceleration of both the particle is same. तुमने सोचा अच्छा इसके रेस्पेक्ट में इसका एक्सेलरेशन वो जीरो आएगा क्योंकि दोनों का जी है, लेकिन मेरे भाई Collision से पहले अगर ये जमीन पे गिर गया तो इसका एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा और इसका नॉन जीरो, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन फिर जीरो नहीं होगा। ये अगर जमीन पे गिर जाता है तो इसका एक्सेलरेशन तो जीरो हो गया, उसका नॉन जीरो है, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन फिर जीरो नहीं होगा। और अक्सर लोग यही गड़बड़ कर देते हैं, चेक नहीं करते। तो आईआईटी ने ये बात पकड़ी और उस पर एक सवाल बनाया 2014 में आई थिंक, और ये काफी लोगों को कंफ्यूज किया आईआईटी ने। सवाल क्या है वो सुनो। सवाल में कह रहा है rocket is moving in a gravity free space, ठीक है, ग्रेविटी ग्रेविटी का मामला ही खत्म कर दिया उन्होंने, टंटा ही खत्म। With a constant acceleration of 2 metre per second square along the direction जो है प्लस में जा रहा है, ये पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन है। फिर उसमें कहा गया कि the length of the chamber inside the rocket, एक चैम्बर है, उस चैम्बर को आपको दिखा दिया गया है, 4 मीटर का चैम्बर है, उसकी लेंथ जो है 4 metre. A ball is thrown from the left end of the chamber in positive x direction with a speed of 0.3, जैसा कि आपको दिख रहा है ये बॉल 1 हो गई।
At the same time another ball is thrown in negative x direction with a speed of 0.2 metre per second. ठीक है सर, दोनों को साथ साथ फेंक दिया गया है। The time in seconds when the two ball hit each other. अच्छा, अभी भी कई लोग जो है ऐसा बोल देते हैं कि आंसर गलत था। कई लोग तो नहीं, मतलब बहुत ही बहुत ही कम होंगे ऐसे बेचारे जो पता नहीं जिनको ध्यान नहीं, वो बोलते हैं आंसर जो है ना गलत है और एक्चुअली इसी तरीके से होगा, है ना। मतलब एक बार एक बच्चे ने भी मुझे एक लिंक भेजा, सर देखो इसका आपने तो जो बताया वो तो आंसर आप जो आपका तो गलत आ रहा है, है ना, बुक में देखो यहाँ पे इस वाली साइट पे तो देखो क्या सॉल्यूशन दे रखा है। और मैंने कहा भाई सॉल्यूशन गलत है, जिससे सॉल्यूशन बनाया उसको खुद को नहीं पता हो क्या रहा है, है ना। और अच्छा फिर उसके बाद उसने थोड़ा सा और सर्च किया तो एक साइड पे उसको दो दो सॉल्यूशन दिख गए, आंसर जो है एक और भी दिख गया और दूसरा भी दिख गया। चलो पहले मैं बताता हूँ क्या करते हैं लोग। जनरली लोगों ने किया क्या, लोगों ने कहा अच्छा मूविंग फ्रेम, लो हमने पढ़ा है रिलेटिव, लो बैठा दिया इसको, यहां बैठा दिया हमने इस ऑब्जर्वर को। अब क्या क्या कहा इस ऑब्जर्वर को, भैया तू देख, तो उसने बोला हाँ मैं देखूंगा। तो देखा तो ये तो रिलेटिव वेलोसिटी दे रखी है, साफ साफ दे रखा है, रिलेटिव टू द रॉकेट, है ना, रिलेटिव टू द रॉकेट ही है वेलोसिटी। और दूसरी कहाँ गई, हाँ ये रही, तो रिलेटिव टू द रॉकेट, है ना। एक यार मेरी आदत है पता नहीं भैंस की टांग बोलने बोलने की बार बार, तो सॉरी अगर कभी निकल जाए तो, आज के लेक्चर में निकल गया था बीच में तो उसके लिए सॉरी, अभी भी निकलने वाला था तो माफ करें उसके लिए, है ना भाई, लेक्चर की गरिमा मेंटेन रहनी चाहिए, तो क्षमा चाहता हूँ उन शब्दों के लिए, भैंस की टांग जो मैंने बोला उसके लिए। खैर अभी हम आगे बढ़ते हैं। तो चार मीटर, अब मैं यहां पे क्या कहता हूं <clears throat> कि ये इस फ्रेम में जब बैठा है तो इसका एक्सेलरेशन ए है, तो ये कहेगा कि यार यार इसको अपोजिट एक्सेलरेशन दे दो। तो कुछ ऐसा हो गया कि जिस तरीके से ग्रेविटी नीचे लगती है तो इस फ्रेम में बैठे हुए बंदे के लिए ग्रेविटी इधर लग रही है और इसके लिए भी ग्रेविटी इधर लग रही है, ठीक है ना। तो अब ऐसा समझ लो कि इस ऑब्जर्वर के लिए, जैसे हमने जो अभी वो सवाल किया था ना कि एक पार्टिकल, इसको देखो ऐसा तिरछा कर लो, अब घुमा लो, तो ऐसा समझो कि टू पॉइंट पॉइंट टू स्पीड से इसको फेंका, पॉइंट थ्री के स्पीड से इसको फेंका, इसका एक्सेलरेशन भी नीचे की तरफ टू और इसका एक्सेलरेशन भी नीचे की तरफ टू। अब कईयों ने सोचा अरे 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 हमने और रिलेटिव पढ़ा है ना तो हम ऐसा क्यों देखें। उन्होंने सोचा कि हाँ ये आगे जाएगा। देखो कई लोगों ने क्या किया कि अच्छा ऐसा होगा तो ये थोड़ा चलेगा इधर, ये थोड़ा चलेगा, यहाँ Collision हो जाएगा। उन्होंने इक्वेशन बना दी एकदम मस्त वाली कि ये एक्स और ये चला फोर माइनस एक्स, इक्वेशन लगा के उन्होंने आंसर वांसर निकाले, है ना, उनका आंसर गलत आया। फिर एक कुछ कुछ और भी थे, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा अरे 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 यहां पर इस फ्रेम के रेस्पेक्ट में दोनों का एक्सेलरेशन सेम दिख रहा है, तो क्यों ना मैं इस पार्टिकल पे बैठ जाऊं और उसको देखूं। तो उसने कहा कि अच्छा भाई हमारे पास क्या है, हमारे पास अगर तुम देखोगे तो ग्रेविटी फ्री स्पेस है तो हम दोनों का तो एक्सेलरेशन क्या है, हम दोनों का तो एक्सेलरेशन एक तरीके से जीरो है, जो एक्सेलरेशन है वो तो रॉकेट का है, तो इस ऑब्जर्वर को दिख रहा है, हमारा एक्सेलरेशन तो कुछ है ही नहीं particles का। तो उन्होंने, उन्होंने सोचा कई बच्चों ने, अच्छा तो ऐसा करते हैं इस पे वन पे बैठ जाते हैं और वन की वेलोसिटी टू के रेस्पेक्ट में देखते हैं, तो हम लिख देंगे U one minus U two, या ढंग से बात करें तो टू ने देखा, टू ने देखा वन को, तो टू अपनी वेलोसिटी अपोजिट ऐड करवा देगा, तो पॉइंट थ्री और पॉइंट टू, तो ये लो साहब पॉइंट पांच आ गई। कईयों को ये समझ में नहीं आ रहा होगा, तो पॉइंट थ्री प्लस का और पॉइंट टू माइनस का, तो ये आ गया पॉइंट पांच। अब उन्होंने कहा देखो देखो टू को दिख रहा है कि ये जो है इंटीजर टाइप था शायद, ये सवाल है ना, शायद ये इंटीजर टाइप था जितना मुझे याद आ रहा है, तो ये पॉइंट पांच से इधर आ रहा है ना, आईआईटी ऐसे ही तो बेवकूफ बनाता है। तो बच्चों ने क्या सोचा, अच्छा टू के हिसाब से ये पॉइंट पांच से इधर आ रहा है, चार मीटर की डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, एक्सेलरेशन रिलेटिव दोनों का जीरो है, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो, तो टाइम जो आ जाएगा वो आ जाएगा डिस्टेंस अपॉन पॉइंट फाइव, तो यह आ जाएगा अपने पास आठ सेकेंड। और बच्चे ने एक ने मेरे को आंसर भेजा भी था, सर देखो इस साइड पे आठ है, पता नहीं अब चेंज हुआ है कि नहीं हुआ, मुझे नहीं ध्यान, लेकिन उस वक्त है ना, इवन जब मैंने भी सॉल्व किया था तो पहली बार में मैं आठ सेकंड निकाला था, लेकिन आठ सेकंड निकालने के बाद मैंने एक और काम किया था जो मैं हमेशा बच्चों को बताता हूं कि भैया ये देख लो कि ये जो है ना ये कहीं वापस नहीं टकरा गया हो, ये इसी से यहां तुम कह रहे हो कि Collision होगा कहीं बीच में, लेकिन अगर ये पहले ही टकरा गया जमीन पे, देखो तुमने क्या मान लिया, तुमने ये मान के सॉल्व कर दिया ये पूरे आठ सेकंड के लिए कि रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो, लेकिन वो तब है भाई जब ये ऐसे चलते रहेंगे, क्या पता ये आके टकरा जाए इससे उससे पहले ही, आठ सेकंड से पहले ही। तो अगर आप थोड़ा सा यहां पे ध्यान देंगे तो इसके फ्रेम में इस ऑब्जर्वर से पूछो, किस ऑब्जर्वर से, इस ऑब्जर्वर से, इस ऑब्जर्वर से पूछो तो ये कहेगा कि भैया इसकी वेलोसिटी है इधर कितनी, पॉइंट थ्री, और इसका एक्सेलरेशन है इधर कितना, टू, तो जिस टाइम में वो टकराएगा वो मैं सीधे लिख सकता हूं टू you by जी। अब तुम बोलोगे सर आप पता नहीं डायरेक्ट डायरेक्ट कर देते हो, कैसे कैसे हमको समझ नहीं आ रहा। अच्छा जी लिख दिया देखो मैंने गलती से, टू you by ए, तो यू कितना है पॉइंट थ्री और ए कितना है टू, तो सर ये तो पॉइंट थ्री सेकेंड्स में ही टकरा जाएगा, ये वापस इससे पॉइंट थ्री सेकेंड्स में टकरा जाएगा। सर लेकिन आपने डायरेक्ट कैसे लिखा? अरे मेरे भाई तुम भूल गए क्या? सर कौन सी बात, two U by G, two U Y by A Y, हाँ हाँ सर याद है, टाइम ऑफ फ्लाइट। तो यार इस प्लेन में इस डायरेक्शन में मोशन हो रहा है और इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है, तो two U X by A X, खत्म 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 खत्म। तो इसका मतलब ये आंसर आपका गलत हो गया। मतलब क्या हो जाएगा कि ये यहां पर आके टकरा जाएगा। अब आपको ये बता नहीं रखा कि वो टकराने के बाद वापस से उछलता है कि नहीं, उसके लिए Collision की बात कर रखी, मतलब कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन दिया होता कि वो टकरा के वापस इधर जाता है, तो वो बात नहीं की गई है, तो हम ये मान लेंगे कि वो गया और इधर चुपचाप आके बैठ गया।
तो अब हो क्या रहा है कि पॉइंट थ्री सेकेंड्स में ये तो टकरा के इधर वापस टकरा चुका है और उसको अभी आने में देर लगेगी। तो तुम्हें एक तरीके से बस ये निकालना था कि इस वाले पार्टिकल को यहां से यहां आने में जो देर लगेगी वही टाइम ऑफ Collision है, वही आपका टाइम ऑफ Collision है। अब सुनो, अब बेचारे कुछ बच्चे ऐसे भी थे, ऐसे भी थे जिनका, जिन्होंने ये सोच लिया था, है ना, क्योंकि ये ऐसी तो बात है नहीं कि ये बहुत, बहुत ही हाई लेवल की बात है जो हर कोई नहीं सोच पाएगा, ये तो बहुत ही बेसिक बात है जो कोई भी सोच लेगा, है ना। तो उन्होंने ये सोच लिया, बच्चों ने, कुछ थे, और मुझको भी पहली बार ऐसा लगा, मैंने कहा ये क्या हो गया यार, इससे कैसे आठ तो आंसर, भाई ये तो आठ तो है नहीं आंसर, और वहां से निकालने लगा मैं फिर जब मैंने पहली बार किया तो मैंने देखा अच्छा भाई पॉइंट टू, तो मेरे रेस्पेक्ट में, इस ऑब्जर्वर के रेस्पेक्ट में ये चल गया कितना, अ, चार डिस्टेंस चल गया, और एक्सेलरेशन कितना है दो। तो मैंने कह दिया यार you relative पता है, ए रिलेटिव पता है, एस रिलेटिव पता है, तो S relative is equals to U relative T plus half A relative T का स्क्वायर। तो एस रिलेटिव कितना चार, ये डायरेक्शन मैंने बोल दी पॉजिटिव, you relative कितना वो है पॉइंट टू इंटू टी, और ए रिलेटिव कितना वो है टू, और ये टी स्क्वायर, तो ये इससे काटा। अब मैंने कहा यार ये तो पता नहीं कुछ बन ही नहीं रहा अपने पास कुछ क्वाड्रेटिक क्वाड्रेटिक, है ना। तो मैंने भी जब सॉल्व किया था तब मैंने ऐसा सोचा था अब यार ये क्या करें, मेरे को जो शायद ध्यान आ रहा है अभी मैं एग्जैक्टली मुझे ये पता नहीं है कि इंटीजर टाइप था क्या नहीं, मैं दोबारा से बोल रहा हूँ, है ना, लेकिन जितना ध्यान है इंटीजर टाइप था सवाल। अब हुआ ये कि यहां पर ये टी स्क्वायर, अब क्या करोगे भाई, कुछ नहीं, तो मैंने कहा श्रीधराचार्य फार्मूला, श्रीधराचार्य जो है उनका फार्मूला जिंदाबाद, तो minus B plus minus B square point zero four minus four A C, तो ये सोलह अपॉन टू ए। अब मैं देखा अरे यार ये तो पॉइंट टू प्लस माइनस, तो माइनस को तो हटाओ, टाइम नेगेटिव थोड़ी ना निकालेंगे, और ये लगभग लगभग चार ही आ गया, मतलब चार से थोड़ा सा ज्यादा अपॉन टू, है ना। अब ये इसको काटोगे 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 तो ये पॉइंट वन बचेगा, तो ये तो यार अपने पास कुछ वन पॉइंट नाइन आ गया कुछ। अब मैं देखा यार तो आंसर आ नहीं रहा, और ये भी अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकली है, चार से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, तो ये वन पॉइंट नाइन से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, लेकिन आंसर जो है इसका इंटीजर में टू दे रखा है, तो इस किस लिए दे रखा है वो तुम समझ गए होंगे। पॉइंट नाइन टू के नजदीक वन पॉइंट नाइन इज इंटीजर में आंसर देना था, तो टू आंसर देना था। तो काफी लोगों का टाइम वेस्ट हुआ और कई लोग टू आंसर टिक नहीं करके आ पाए, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से उनको लग रहा था कि यार हम कुछ मिस्टेक कर रहे हैं, हम कुछ मिस्टेक कर रहे हैं, है ना। तो कई बार आईआईटी इस तरीके से आपका टाइम बहुत खराब कर देता है, और यही वो सवाल होते हैं जिसमें, अ, काफी बच्चे जो है ना पिछड़ जाते हैं रेस में, ठीक है। तो ऐसे सवालों पे थोड़ा सा आपको खुद को कॉन्फिडेंस रखना, और ज्यादा कंफ्यूज हो रहे हो तो आगे बढ़ो, ज्यादा कंफ्यूज हो रहे हो तो आगे बढ़ो। और इसी के साथ भाई साहब अपना टाइम हो चुका है। चलो तो यार ये एक सवाल है, इसको हम ले लेंगे, आईआईटी वाला जो सवाल है इसको हम आगे देख लेंगे, तुम ट्राई करना, है ना। ये भी आईआईटी का सवाल है, ये तुम्हारे होमवर्क के लिए मैं दे रहा हूँ क्योंकि एक घंटा डेढ़ घंटा हो चुका है, बेटर है हम ये वाला सवाल देख लें एक बार, ठीक है, बाकी हम प्रैक्टिस सेशन में देख लेंगे। तो दो सवाल और बचे तो इसको देख लेते हैं। तो क्या कहा गया है इसमें, ball is thrown vertically upward relative to train. Okay भाई साहब, रिलेटिव टू ट्रेन, ट्रेन के रेस्पेक्ट में in a compartment of a moving train, train is moving horizontally. अच्छा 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 ठीक है। तो कह रहा है कि ट्रेन है जो हॉरिजॉन्टली मूव कर रही है और उसको रिलेटिव हमने ऐसा उछाल दिया वर्टिकल, ट्रेन के रिलेटिव में वर्टिकल उछाल दिया। The ball will maintain the same horizontal velocity as that of person at the time of throwing. ठीक है, if the train is accelerating, तो देखो यहां पर आपको अगले ही में ही क्लियर कर दिया है कि ट्रेन एक्सेलरेट कर रहा होगा तो, तो यहां पर आपको वर्टिकली थ्रो कर रहा है relative to the train and in a compartment of moving train, train is moving horizontally. ये आपको नहीं बताया गया है कि ट्रेन हॉरिजॉन्टली मूव कर रही है तो कांस्टेंट वेलोसिटी से, एक्सेलरेशन से, किससे, ये नहीं बताया गया। तो यहां जो ये कहता है कि ball will maintain the same horizontal velocity, ये बात सही है कि जब वो ट्रेन, अब ध्यान से सुनना, ट्रेन मान लो आपकी चल रही थी कुछ ऐसा इस डायरेक्शन में और आपने ट्रेन के रिलेटिव में आपने ये वेलोसिटी इसको दे दी, तो आप क्या नहीं देख रहे हो, आप नहीं देख पा रहे हो ये वाली वेलोसिटी, आप सिर्फ ये देख पा रहे हो। तो ये तो विथ रेस्पेक्ट टू ट्रेन आपको मामला दिखेगा, है ना, विथ रेस्पेक्ट टू ट्रेन आपको ये मामला दिखेगा, आपको लगेगा कि ट्रेन तो रेस्ट पे है, लेकिन जब आप अर्थ के रेस्पेक्ट में देखोगे तो आपको क्या दिखेगा, अर्थ के रेस्पेक्ट में ट्रेन तुम्हारी रिलेटिव वेलोसिटी भी तुम देख पाओगे उस पार्टिकल की, और ट्रेन की वेलोसिटी और दिखेगी, क्योंकि इस बंदे को ट्रेन की वेलोसिटी नहीं दिख रही, तो तुमको अर्थ के रेस्पेक्ट में देखना है तो ट्रेन की वेलोसिटी भी दिखेगी। नहीं आई ये बात समझ में तो मैं समझाता हूं। Velocity of ball with respect to train, velocity of ball with respect to train is v vector, तो ये आ जाएगा V B minus V T. तो यहां से वेलोसिटी ऑफ बॉल जो आ रहा है वो आ रहा है v vector plus velocity of train, तो velocity of train is u, तो इसलिए वो you add करवा दिया। अब इतनी बात क्लियर है कि ये करेगा projectile with respect to earth, with respect to earth क्या करेगा, ये करेगा प्रोजेक्टाइल। अच्छा हाँ बिल्कुल, और विथ रेस्पेक्ट टू ट्रेन क्या होगा, तो विथ रेस्पेक्ट टू ट्रेन भैया उसका एक्सेलरेशन हमें गिवन नहीं है। अगर ट्रेन का एक्सेलरेशन जीरो है, if acceleration of train is zero, तो क्या होगा, तो ट्रेन के हिसाब से इसका एक्सेलरेशन सिर्फ डाउनवर्ड्स रहेगा। भाई ट्रेन का इस डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं, पार्टिकल का भी इस डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन भी जीरो, तो पार्टिकल सीधा ऊपर जाएगा और नीचे गिरेगा, ऐसा इसको दिखेगा। लेकिन अगर ट्रेन का एक्सेलरेशन होता तो आप समझो कि ये पार्टिकल की वेलोसिटी इधर दिखती और एक एक्सेलरेशन इधर, एक एक्सेलरेशन इधर, तो ये कुछ ऐसा प्रोजेक्टाइल करते हुए दिखता ट्रेन वाले बंदे को, अगर एक्सेलरेशन इधर है। और ट्रेन अगर ब्रेक मार रही होती तो एक एक्सेलरेशन आपको रिलेटिव इधर दिखता, तो वो ऐसा गिर रहा, ऐसा गिरते हुए दिखता, ठीक है। तो अगर यहां पर आप समझते हो कि ट्रेन अगर एक्सेलरेटेड होती तो उसके एक्स डायरेक्शन में रिलेटिव एक्सेलरेशन आ जाता, तो बॉल का एक्स डायरेक्शन वाली वेलोसिटी जो है वो बदलती ट्रेन के रेस्पेक्ट में। तो अगर एक्सेलरेशन नहीं है तो आप कह सकते हो कि जी हां, इसकी वेलोसिटी तो कितनी रहेगी, यू ही रहेगी हमेशा। एक बार जो फेंक दी तो ये वाली डायरेक्शन में तो यू ही रहेगी, ये भले ही बदलती जाएगी लेकिन ये वेलोसिटी तो यू ही रहेगी। अब ट्रेन अगर अपनी वेलोसिटी को चेंज कर लेती है तो वो थोड़ी ना यू के इक्वल रहेगा हमेशा, जी नहीं, बिल्कुल नहीं। ट्रेन अगर जीरो एक्सेलरेशन से चल रही है तो, तो तुम कह सकते हो कि भाई ये ऑप्शन आपका सही है। Ball will maintain the same horizontal velocity as that of person in the compartment. अच्छा, at the time of throwing, sorry sorry sorry, ये तो ठीक है ही, at the time of throwing तो बात ठीक है ही कि at the time of throwing जो ट्रेन की वेलोसिटी है बॉल का भी हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट उतना ही होगा, है ना, लेकिन आगे भी वही मेंटेन रहेगा ये जरूरी नहीं है। चलो आगे देखते हैं। If the train is accelerating with horizontal velocity of the ball is accelerating, then horizontal velocity of the ball will be different from that of the train's velocity at the time of throwing. गलत। थ्रो करते वक्त ट्रेन के एक्सेलरेशन से हमें कोई लेना देना नहीं है। थ्रो करते वक्त आपको जो मदद करेगी वो सिर्फ और सिर्फ ये वेलोसिटी, वो जो मैंने लिखा था ना अभी वेलोसिटी वाली बात, वो चीज मदद करेगी। तो ट्रेन का एक्सेलरेशन क्या है क्या नहीं, उससे इनिशियल वेलोसिटी पे कुछ असर नहीं पड़ेगा। If the ball appears to be moving backwards to the person sitting in the compartment, it means speed of the train is increasing. सही बात है। अगर वो बैकवर्ड जाते हुए दिखती है, अगर ये ट्रेन जा रही थी ऐसे और बैकवर्ड जाते हुए दिखती है, तो क्यों दिखी? क्योंकि उसने क्या किया, इस बॉल को ऐसा उछाला और ट्रेन का एक्सेलरेशन अगर इधर है तो इसको एक एक्सेलरेशन इधर मिलेगा तो ये पीछे जाएगी। तो बिल्कुल सही बात है, स्पीड उसकी बढ़ रही होगी ट्रेन की। Ball appears to be moving ahead of the person sitting in the compartment, it means train's motion is retarding. ये भी सही है। दोनों ही चीजें मैंने इधर बता दी थी, तो A, C and D they are the correct options, है ना। टाइम और कितना है, सैंतीस हो गया यार। एक और सवाल कर लूं क्या, कर लूं क्या, बोलो तो, बोलो तो कर लूं। एक सवाल कर लेते हैं, एक सवाल है ना, थोड़ा सा प्रोजेक्टाइल वाला ही कर लेते हैं। चलो एक सवाल तुमको लेता हूं, एक प्यारा सा सवाल लेते हैं, रिलेटिव फ्रेम से सवाल को समझते हैं इस बात को। तो यहाँ पर मैंने क्या कहा, ये अपना इंक्लाइन प्लेन था, तुमने बोला ठीक है सर इंक्लाइन प्लेन था, है ना। मैंने कहा यार ये जो इंक्लाइन प्लेन है ना, इसकी वेलोसिटी है, ये कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है, और इस कांस्टेंट वेलोसिटी को हम कह देते हैं कुछ आ, थर्टी और थर्टी का साइन ठीक है, चलो जो भी ले लेना, मैं ऐसे कुछ भी ले लेता, टेन रूट थ्री ले लिया मैंने, कटेगा तो कट जाएगा, नहीं कटेगा तो नहीं कटेगा। टेन रूट थ्री मैंने ले ली वेलोसिटी, ठीक है। तुमने कहा ठीक है सर। ये किसकी वेलोसिटी है? ये इंक्लाइन प्लेन की प्रोजेक्ट वेलोसिटी है, कांस्टेंट वेलोसिटी से ये प्लेन चल रहा है ऐसा। तो this plane is a moving frame and it is moving with what? Ten root three metre per second. यह एंगल आपको दिया गया है कितना? तीस, ठीक है। और आपको यहां पर क्या कहा गया है, और आपको यहां पर यह कहा गया है कि एक पार्टिकल को हमने ऐसे प्रोजेक्ट कर दिया, इस पे कोई बंदा बैठा उसने एक पार्टिकल को प्रोजेक्ट कर दिया कितने से? टेन रूट थ्री से। एक बार बस मैं देख लूं, ये साठ, हाँ ये एक सौ नब्बे तीस, ठीक है। तो यहां से साठ डिग्री से ऐसा प्रोजेक्ट कर दिया। तो एक पार्टिकल को हमने ऐसा प्रोजेक्ट कर दिया ten root three metre per second से, और ये प्लेन इधर जा रहा है, ये कैसा है? कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है प्लेन। आई बात समझ? अब होता क्या है, होता यहां पर यह है कि पार्टिकल जब इधर से इसने ऐसा फेंका तो ये प्लेन भी ऐसा मूव कर रहा है। तो तुमसे पूछ रहा है कितनी देर बाद इस प्लेन से टकराएगा और कहां जाके टकराएगा। तो this is the velocity of plane which is constant, and मैं थ्रो कर रहा हूं पार्टिकल को ऐसे इतने एंगल से, ये सब कुछ विद रेस्पेक्ट टू अर्थ है। मान लो वेलोसिटी ऑफ स्टोन, तो ये स्टोन कितने टाइम में टकराएगा और कि, कितने रेंज पे टकराएगा। तो you have to find the time of flight. सबसे पहले तो हम यही बात कर लेते हैं। तो भाई टाइम ऑफ फ्लाइट की अगर मैं बात करूं तो सिंपल सी बात है, यहां पर ये प्लेन कैसा है? मूविंग, तो प्लेन पे बैठ जाओ। तो मैंने कहा हाँ भाई बैठ गए प्लेन पे, लो साहब आपने कहा बैठ जाओ, हम बैठ गए। अब प्लेन पे हम बैठ तो गए, अब किसके रेस्पेक्ट में देख रहा हूं मैं? मैं देख रहा हूं विथ रेस्पेक्ट टू प्लेन। तो प्लेन क्या करेगा? प्लेन खुद की जो ये वेलोसिटी है ये उठा करके इस पार्टिकल को पकड़ा देगा इस डायरेक्शन में। कितनी है वो? टेन रूट थ्री। आई बात समझ में? तो इसने अपनी वेलोसिटी इधर पकड़ा दी, तो पार्टिकल के पास ये वेलोसिटी तो थी और प्लेन खुद की ये वेलोसिटी भी देखेगा। तो प्रोजेक्टाइल में तुम क्या कर रहे हो? तुम कुछ नहीं, बस रिलेटिव वेलोसिटी तुमने पकड़ा दी। अब तुमने जैसे ही वेलोसिटी पकड़ाई तो इन दोनों का रिजल्टेंट जो होगा वो तुम्हारा रिलेटिव आएगा। तो इन दोनों का रिजल्टेंट एकदम एंगल बाइसेक्टर पे आएगा और कितना आएगा वो आ जाएगा टेन रूट थ्री। अब तुम बोलो आया नहीं आया नहीं आया, मैं समझा देता हूं। ये मैंने बहुत पहले भी बता रखा है तुम्हें कि अगर दो वेक्टर है और उनके बीच में एंगल टू थीटा है, तो एंगल बाइसेक्टर के अलोंग रिजल्टेंट आएगा जो आएगा टू ए कॉस थीटा। और थीटा अगर आपके पास ये साठ है, मतलब पूरा एंगल सिक्स वन ट्वेंटी है, तो साठ से टू कट, मतलब कॉस सिक्सटी हाफ होता है तो कट जाएगा। तो ए और ए का रिजल्टेंट कितना आएगा, ए ही आएगा अलोंग द एंगल बाइसेक्टर। तो ये ध्यान ही रख लो, दो वेक्टर्स के बीच का अगर एंगल वन ट्वेंटी है तो resultant is along the angle bisector and it is what, it is same. तो ये एंगल आपका वन ट्वेंटी था, तो ये साठ, तो ये साठ, तो ये कितना आ गया तीस। अब सवाल क्या हो गया, सवाल ये हो गया कि अब सवाल ऐसा बन चुका है ये कि तुम इस प्रोजेक्टाइल इंक्लाइंड प्लेन की बात करते हो, तुमको प्रोजेक्टाइल पढ़ाया है क्या? हाँ सर पढ़ाया है। तो इसको कैसा फेंक दिया, इसको फेंक दिया इस डायरेक्शन में। कितने से फेंक दिया, टेन रूट थ्री से फेंक दिया सर। कितने एंगल से फेंक दिया, तीस से फेंक दिया सर। और ये कितना था, ये भी तीस था। टाइम ऑफ फ्लाइट निकालने के लिए कौन सा कंपोनेंट काम में लेते हो सर? टाइम ऑफ फ्लाइट निकालने के लिए हम लेते हैं ये वाला कंपोनेंट काम में, परपेंडिकुलर वाला, और ग्रेविटी के लिए भी परपेंडिकुलर वाला। तो क्या करेंगे हम, तो सर यहां पर आ जाएगा अपने पास ये जी कॉस थर्टी, ये वाला कंपोनेंट है ना। अब ये मत बोलना सर ये कैसे कैसे लिख रहे हो आप, भाई ये सब तुम्हें बता चुका हूं मैं पहले ही। तो ए परपेंडिकुलर आ जाएगा जी साइन थर्टी, जी कॉस थर्टी, क्योंकि जी की डायरेक्शन है ऐसी, और ये है अपने पास कितना तीस, तो जी कॉस थर्टी, और इसका ये कंपोनेंट आएगा कितना, इसको अगर मैं यू रिलेटिव कहता हूं तो यू रिलेटिव का परपेंडिकुलर कंपोनेंट आ जाएगा ten root three sine thirty, ten root three sine thirty. यार एक तो जगह ही नहीं बची है इधर, तो थोड़ा सा साइड में लेते। तो बात समझना आप कि ये जो आ रहा है वो आ रहा है कितना, टेन रूट थ्री, जो आपका आ रहा है यू रिलेटिव। तो इस यू रिलेटिव का हमें ये वाला कंपोनेंट चाहिए, तो यू रिलेटिव का परपेंडिकुलर कंपोनेंट आ जाएगा कितना, टेन रूट थ्री, और ये एंगल कितना है तीस, तो टेन रूट थ्री साइन तीस मतलब बाय टू, और जी जो है वो आपका है इस तरफ, तो ये वाला जो कंपोनेंट आ जाएगा ये आ जाएगा जी कॉस थर्टी। तो टाइम ऑफ फ्लाइट जो आपकी आएगी वो आएगी two U perpendicular by G perpendicular. सारा का सारा काम रिलेटिव वाला है, तो चाहे यू रिलेटिव परपेंडिकुलर लिख दो, यू रिलेटिव का परपेंडिकुलर और जी रिलेटिव का परपेंडिकुलर। प्लेन का कोई एक्सेलरेशन नहीं था इसलिए ग्रेविटी जो है वो जी ही मान के चलेंगे हम। तो इस डायरेक्शन में हमने देखा तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जा रहा है two ten root three by two upon G relative, तो ये आ जा रहा है जी कॉस थर्टी, कॉस थर्टी आ जाएगा रूट थ्री बाई टू।
कुछ गड़बड़ हो गई क्या? नहीं, तो यहां से ये कटा और जी से जी कटा, तो कितना आ गया, दो सेकंड में ये टकरा जाएगा। रेंज निकालनी है तो भाई साहब रेंज का फॉर्मूला लगा दो, तुम्हारी मर्जी है ना, रेंज का फॉर्मूला लगा दो, रेंज निकल जाएगी, मैक्सिमम हाइट निकल जाएगी प्लेन के रेस्पेक्ट में। और अगर प्लेन भी एक्सेलरेट कर रहा होता तो एक एक्सेलरेशन इधर और चिपका देता और उसका कंपोनेंट निकाल लेता इस डायरेक्शन में, समझ रहे हो। मान लो अगर ये भी एक्सेलरेट कर रहा होता ये प्लेन भी, तो क्या करता मैं, प्लेन का एक्सेलरेशन इधर चिपकाता और इस एक्सेलरेशन का एक कंपोनेंट निकालता इस डायरेक्शन में, और जी कॉस थीटा और उस एक्सेलरेशन को यहां पे चिपका देता, आंसर मिल जाता। उम्मीद है बात को समझ पा रहे होंगे। अब वेरिएशन में कितने ही वेरिएशन दे दो, तुम्हारी मत-, मतलब मर्जी है कैसे सॉल्व करो, है ना। तो इस तरीके से आप जो है इन चीजों को सॉल्व कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो आज का सेशन जो है अपना होता है यहीं पे समाप्त। कहीं पे अगर कोई कैलकुलेशन मिस्टेक हुई हो तो एक बार देख लेना, यहाँ तो मेरे हिसाब से कहीं पे हुई नहीं है, तो बाकी जो कहानी होगी वो हम देखेंगे आगे। एक बार फिर मैं चेक कर लेता हूँ, साइन थर्टी तो ये हाफ आ जाएगा और एक कॉस थर्टी तो ये रूट थ्री बाई टू आ जाएगा, रूट थ्री से दो सेकेंड, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। एक होमवर्क क्वेश्चन जो है ये कल हम देख लेंगे, फिर भी एक बार तुम ट्राई करके आओ, आईआईटी एडवांस का सवाल है। तो मिलते हैं इन द नेक्स्ट क्लास, कल देखते हैं शायद लाइव हो अपना सेशन, तो प्रैक्टिस करेंगे हम प्रोजेक्टाइल की और रिलेटिव मोशन के क्वेश्चंस की। तो तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड जय हिंद।